एक टीपू पूरे हिंदुस्तान पर भारी था अगर आज ये जुम्ला नहीं समझें तो कुछ भी नहीं समझें एक टीपू सुल्तान पूरे हिंदुस्तान पर भारी था अंगरेज कुटे who कहते थे उनको क्या तारीफ करने का कमीनों गों हमारे हिंदुस्तान को सत्या नाज करके चले गए उनको कौन से तारीफ ए अनफास में बोलने का उनको तो गाली देकर बात करेंगे वो अंगरेज कुटे यु कहते थे जब तक सरजमीन हिंदुस्तान पर सेरे टिपो सुल्तान है हम हिंदुस्तान की एक बारी समीन को भी देने से आखा के वपातार है उल्मा जोबन इसलाम के घंखान है उल्मा जोबन आखा के वपातार है उल्मा जोबन इसलाम के घंखान है उल्मा जोबन असलाम आलेकुम और रहमतुलाही वबरकातू नाजरीन अगर आप हमारे चैनल में ने हैं तो हमारा चैनल यसर चैनल को सब्सक्राइब करें और बाइल आइकन को दबाएं ताके नए नए वीडियो अपलोड होती ही आप तक नोटिफिक्शन के जरे पहुंच सकें जजाको लूँ असलाम आलेकूम रह्मत ल्लाही और कातो मैंने सलाम किया है जिन्दों को और जिन्दों का सलाम जिन्दों की तरह से उसका जवाब आना चाहिए मुझे ऐसा लगा दुबदान का बरस्तान में आया हूँ मैंने अभी भी इशारा नहीं समझे फिर से सलाम कर देता हूँ असलाम आलेकूम रह्मत ल्लाही वबरकाता और मैं रुखी सुधी तक्रीर नहीं करता आपका जब तक साथ नहीं मिलेगा मैं चार्ज नहीं हो सकता इसलिए मेरी आपसे मुझारीश है कि आप सीरत नभी सल्लाब ल्लाह वल्यों सल्म को सुने के वास्ते और एक बहुत बड़े अल्लाह के वली है हज़रत पीराने पीर दस्तगीर हज़रत घौस अलाजम शेख अद्रुकादिर चीलानी रह्मत ल्लाह आले इनके बारे में और कुछ और बहुत सारी बाते है आपके सामने बयान करना चाहता हूँ आपकी साथ की जरूरत है कोई भी जुम्ना आपको पसंदा जाए अच्छा लगे तो कम से कम सुबहान ल्लाह बोलने की कोशिश खाए क्या मैं बोलेंगे क्या मैं बोलेंगे अभी भी आवाज नहीं आरी क्या मैं साथ देंगे मैं स्टेज वालों से नहीं कुछा सामने वालों से पूछा जरी के बार बार इतर गर्दन घुमा हुआ तो मेरी गर्दन दूज जाए मैं आप से पूछ रहा हूँ क्या आप मेरा साथ तेंगे एक मतबा बहुत महबत के साथ अजमत के साथ वकार केसा दरूश चरीजित पर लें अल्हम्द लिल्लाइ अल्हम्द लिल्लाइ नहम्मदू वनस्ताइब वनस्तवफिर वनुम्मिली वनतोक्ल अल्यी वनाओ विल्जू लूज़ अशीद़ना उसमये मारी लूर मुदम वेला मुहाम्द है लूजर शक्रण वेले सल्ले लूवार वाले हैं अलय वेली और अरोद उस्राब हैं पार्ड वन्म तला मुहाम्मदा लूद मतामा लूर आवाग दोड़ीजरिय हैं बिस्मिलाइबर्राह्मान अरुहीम इन कुन्तुम तुबुन अल्हा फथबुन अल्हा वात्रियुमी इखिबकुम अल्हा वो यफिर लदुनूबकुम वाल्हा रफुरुरुुम 23. وقال تعالى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحصلون 24. الذين آمنوا وكانوا يتقوم 25. صدق الله عظيم वा सदका रसूलुहुन नभी करीम वा नहनु अला दालिक लमिन साहिदीन वा साकिरीम वालहंदु लिल्लाहि रबिल आदमीम बेरादरानी महतरम मेरे भाईयो घुजरुगो दोस्तो पर्दे में बैठी वी मेरी माई और में ने इस वक्त हम इमाम अम्बिया अहमद मुझतवा मुहमद मुस्तवा स्लिल्लाहु आलिए वा सल्म की सीरत को आपके जिन्दगी के मुबारक लमहाद को सुनने के लिए उस पर अमल पहरा होने के लिए के हमारी जिन्दगी का एक अदम इमाम अम्बिया स्लिल्लाहु आलिए वा सल्म की सीरत के मुताबिक धले और चले उनके नक्षे कुदम के मुताबिक हम जिन्दगी गुजारे इसके लिए ये जो महिना गुजरा रबियु अवल का इस महिने में खासकर सीरत के बहुत सारे जलसे होते हैं बहुत सारे बेयानात होते हैं बहुत सारी तक्रीरे होती हैं कीम होती है उसका रिसन क्या उसका कारण क्या है दुन Vegas जितने मर्द हैं जितनी औरते हैं जितने बच्चे हैं उन सब के लिए हमारे नबी जनाब मुहम्मदू रसूलिळू ﷺ کی زندگی کا एक-एक मिनट आपकी जिन्दगी का एक-एक लबहा बच्चों के वास्टे मर्दों के वास्टे औरतों के वास्टे नमूना rays बनाया है आपका भच्छमन कैसे गुज्रा आपकी जवानी कैसे गुजी आपनी जवानी कैसे गुजाही आपका बच्छोना कैसे गुजरा आप बड़ी उमर में किस तरह जिन्दगी गुजरे आपने मस्जिद का क्या खयार रखा आपने बच्छों का कैसे खयार रखा आपने बड़ी उमर के लोगों का क्या खयार रखा आपने औरतों का क्या खयार रखा आप ने आुड़त को क्या मकाम दिया आप के साथ रहने वाली חदिजा को लपना पक्या मकाम दिया आइशा को लपना क्या म क्या मकाम दिया आपकी चार बीटियां हजरतِ志एनप, हजरतِ लुकईया, हजरतِ उम्मिकुלसु, हजरतِ değer फात्मतुज़रा रजी आलाए आपकी चार बेटियां इन बेटियों के साथ जनाब मुहम्मद रसुल्लाप सलल्लाप लौन अल्यूं का क्या प्यार था इंसानियत के लिए क्या मैसच दिया क्या पेगाम दिया बहुत सारी बाती है मैं कभी-कभी बेयानात में कहा करता हूँ حضورﷺ की जिन्दगी का एक एक मेनट सारी इंसानियत के लिए नमूना है अगर उसको सही तोर पर इस्टडी किया जाए उस पर मुताला किया जाए उस पर गॉर्ण किया जाए बच्चों के लिए हुजू का बच्वाना जवादों के लिए حضورِ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی اور بڑوں کے لئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا برکپن سب کے لئے نمونہ ہے قرطوں کو کیا مقام ملا بچوں کو کیا مقام ملا اللہ کی قسم ہم فرامرز ہیں ہم فانو ہیں جنابِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان میں کم سے کم سات سے دس مرتبہ میں نے ہمارے نبی کا نام لیا اور بیان شروع کرنے سے پہلے دوبھدال ٹیپو سلطان سرکر کی لوگوں نے یوں کہا ہم آپ کا ساتھ دیں گے اور سب کے سب جو ہے وہ ایسے بیٹھے جیسا ہی مجھے کھا جائیں گے کم سے کم نبی کا نام آئے تو کیا بولنا سہیں ریزورس ہی بولو نام رکھا ہے ٹیپو سلطان سرکر اللہ آپ کو جزائے خیر دے ابھی بھی نہیں سمجھے میری بات سر اززور سے بولیں صلی اللہ علیہ ساتھ دیں گے نہیں آواز نہیں آنے ابھی بھی آواز نہیں آنے ہاں اس طرح تو نبی کا نام آئے تو کیا بولنا چاہیے ضرور سے بولو صلی اللہ علیہ اچھا یہ بات میں کیوں بولو یہ بات میں کیوں بولو آج کی جو رات ہے پیر کی رہا دھیان سے سنو جیل بہت آج کی جو رات ہے ذرا اب اپنے سارے کام روک دیں بات پر سنو بچوں کو ایک طرف بیٹھا دیں کیونکہ اب بات شروع ہو رہی ہے پھر ان کو بیٹھاؤ ان کو بیٹھاؤ تو بات صحیح نہیں ہو پائے گی اس لئے بچوں کو بھی بیٹھا دیں جو بھی مہمان ہیں ان کو بیٹھا دیں بلسیوں پر آج کی جو رات ہے پیر کی رات پیر کی رات اور جمعہ کی رات اسٹیج پر بیٹھے ہوئے سارے حضرات سے بھی کہہ رہا ہوں وہ بھی سنیں اور سامنے جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں ان سے بھی کہہ رہا ہوں پیر کی رات اور جمعہ کا دن جمعہ کی رات پیر کا دن پیر کی رات ابھی جس میں میری بات شروع ہے اب رات شروع ہو چکی ہے اللہ نے ایک سسٹم بنا ایک نظام بنایا ہے سنیچر اس کے بعد پیر منگل بد جمعہ یہ جو دن ہے اور ان کی جو راتیں ہیں ان راتوں میں جو بھی بننا جو بھی بنی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا نظرانہ پھیجتا ہے یا پھیجتی ہے تو اللہ کا نظام یہ ہے کہ فرشتے ہمارا سلام ہمارا درود ہمارا سلام ہمارا درود فرشتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دربار میں پہنچاتے ہیں کہ فلا علاقے سے آقا آپ کو یہ سلام آیا ہے آپ کو یہ درود پہنچایا گیا فرشتوں کی ڈیوٹی ہے جو توجہ سے سنے گا یہ فرشتوں کی ڈیوٹی ہے کہ فرشتے ہم نے ایک پردگا اگر صلی اللہ علیہ وسلم بھولا ہے یا درود بنا کر گفت بنا کر حدیعہ بنا کر روزہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے اور یوں کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چیز آپ تک پہنچائی جا رہی ہے آپ کے فلا امت انہیں آپ کو یہ گفت بھی جائے یہ تو فرشتوں کی ڈیوٹی ہے ہفتے بھر لیکن اس ہفتے بھر میں دو دن اور دو رات ابھی میں نے بتایا دو دن اور بولو زور سے دو دن اور دو راتیں ایک پیر کی رات پیر کا دن جمعہ کی رات اور جمعہ کا دن یہ دو دن میں اللہ کا نظام یہ ہے اللہ کا نظام کیونکہ ابھی بات شروع ہو رہی ہے بات شروع ہو رہی ہے اور چونکہ حبیب مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی صیرت پر بات ہونے والی ہے اور چونکہ رات جو پیر کی لگی ہوئی ہے پیر کی رات پیر کا دن جمعہ کی رات جمعہ کا دن یہ دو دن دو رات میں اللہ کا نظام یہ ہے میں میری ماں سے بھی بہنوں سے بھی کہہ رہا ہوں یہ اس پر ذرا توجہ دیں اور یہ جتنا مجمعہ بیٹھا ہوا ہے میں نے کہا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے تو کیا بولو زور سے صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو میں کہہ رہا ہوں میرا ساتھ تو اس کی مجہ اس کا قارن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پیر کی رات ماں کی رات اور جمعہ کا دن یہ دو دن میں یہ دو دن میں اور دو راتوں میں اللہ کا نظام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہوا کو یہ حکم دیا ہے کہ میرے نبی کا کوئی بھی امتی محبت کے ساتھ درود پڑھے اسے فریشتے نہیں پہنچائیں گے اے ہوا تجھے جانا ہے حضور کے دربار میں اور میرے نبی کی امت کا سلام اور درود تجھے ڈائریکٹ پہنچاتے ہیں اللہ بہت بڑی بات ہے سمجھنے والوں کیلئے بہت بڑی بات ہے فریشتے نہیں جاتے ہوا جاتی ہے اللہ اس امتی کی آواز کو وہاں تک پہنچاتے ہیں اور امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو والتوفہ اللہ پہنچاتے ہیں میرے بھائیوں میرے بزرگوں میرے نوزوانوں اس وقت ہم بیٹھے ہیں کس کا تذکرہ کرنے والے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صیرت طیبہ کو ہم سننے والے ہیں جس کے تذکرے کے واسطے ہم بیٹھے ہیں ظاہر سی بات ہے وہ مدینہ میں آرام کر رہے ہیں لیکن ہمارا ایک ایک جملہ اللہ حضور صلی اللہ کے روزے تک پہنچا رہے ہیں اس لئے آپ سب ساتھ دیں اس لئے کہتے جب کبھی ایسی مجلس لگتی ہے تو کسی شاعر نے کہا ہے جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے وہاں خدا بھی قریب ہوتا ہے ایسی مجلس میں بیٹھنے والا بڑا ہی خوش نصیب ہوتا ہے تھوڑی دیر سیرت مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ قطر سیرت سمندر ہے سیرت سمندر ہے وہ سمندر کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا نہ کوئی کر سکا ہے قرآن کریم کی ایک آیت پڑھ کر اس کو سمجھ جانا چاہتا توجہ ہے آپ دیکھو قرآن کر رہا قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل انتن فد کلمات ربی ولو جئنا بمثل مدادا اللہ اس آیت میں کیا کہہ رہے ہیں اللہ اس آیت میں یہ کہہ رہے ہیں اے دنیا کے امسان اے پیغمبر عربی صلی اللہ بیان کرسکتا ہوں اللہ جس کی سیرت کو بیان کرے میری تمہاری کیا اوقات ہے اللہ کے قسم ہم حضور اکرم صلی اللہ جو بیان کیا ہے کسی نے پوچھا اللہ سے اللہ ہم حضور کی صیرت کو دیکھے تو کشم دیکھے کہا میں قرآن نازل اس لئے کیا کہ تم جو ہے میرے نبی کو پہچان اللہ پیغمبر عربی صلی اللہ علیہ وسلم اے میرے ایرلات لے رسول اے میرے ایرلات لے حبیب آپ کہہ دیجئے دنیا کے سارے انسان دنیا کے سارے چننا سارے فرشتے میدان میں جمع ہو جائیں اللہ کہہ سارے کے سارے میدان میں جمع ہو جائیں ساتوں زمین ساتوں آسمان کو پاٹی بنا لے تختیاں بنا لے تختی سمجھ لے تختیاں بنا لے بچپن میں دی جاتی چھوٹی چھوٹی تختی پاٹی جسے ہم کہتے ہیں بورڈ بنال بورڈ جسے کہتے ہیں بلیک بورڈ جسے کہتے ہیں ساتوں زمین ساتوں آسمان کو بورڈ بنال تختیاں بنال کون کہہ رہے بولو کون کہہ رہے زور سے بولو اللہ کہہ رہے شاید آپ کسم کھا کر بیٹھے یعنی جلدی بیان کرنا اس کے بعد بیان ختم نماز بننا ہمارا کھانا تھنڈا ہوتا ہے تمہیں چھنٹا کر انہوں کو دوبدار والا کھانا جلدی تھنڈا نہیں ہوتا حسے سرجل لیکن جواب ہو جاؤ کون کہہ رہے با ارے بولو نا کون کہہ رہے اللہ کہے اے دنیا کے انسان اے جنت اے فرشت ایک میدان میں جمع ہو جاؤ سات زمین سات آسمان کو تختیاں بنالو بوڑ بنالو اور اس کے بعد کیا کہا جتنے سمندر بہنے بنائے سمندر پانی جتنے سمندر بہنے بنائے ہیں ان کو سیاہی بنالو انک بنالو اللہ اکبار انک بنالو روشنائی بنالو اس کے بعد کہ دنیا میں جتنے جنگلات ہیں ان جنگلوں میں جتنے درخت ہیں ان کو پیم اور قلم بنالو اللہ جتنی توجہ سے سنو گے بات انشاءاللہ کھلتے جائے گی ذرا حبیبی مصطفی ساسلوں کا تذکیرہ کروں دیکھو اللہ کیا کہے اے دنیا کے انسانوں اے دنیا کے جنتوں اے دنیا کے فرشتوں سارے کے سارے ایک میدان میں جمع ہو جاؤ ساتھوں زمین ساتھوں آسمان کو تختیاں بنالو پاڈی بنالو بورڈ بنالو دنیا میں جتنا پانی ہے اسے انک بنالو روشنی بنالو روشنائی بنالو اور اور کا دنیا میں جتنے جنگلات ہیں ان جنگلات میں جتنے درخت ہیں ان درخت وں ہو جائیں گی دخت یاں بھر جائیں گی کلم تھک جائیں گے اے انسانوں اے جناتوں اے فرسطوں تمہارے ہاتھ تھک جائیں گے اللہ برمارے میری تاریف ختم نہیں ہو سکتی اللہ اکبر کبیر اس کے بعد آگے کا جنگلہ جیسے میری تاریف ختم نہیں ہو سکتی جس کے صدقے میں میں اٹھارہ ہزار مخلوقات پیدا کیا ہے وہ امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریف وہ نبی جس سے میں خود بہت پیار کرداؤ بہت محبت کرداؤ جس کا نام میں نے حبیب اللہ رکھا ہے اللہ حبیب جس کو لقب میں دیا ہے حبیب اللہ کا اس کی تاریف کا احاطہ قیامت تک کوئی نہیں کر سکتا بہت بڑی بات ہے سمجھنے والوں کے اللہ سمجھنے کی دعفیق ہم جیسے کیا بیان کر سکتے اللہ کے نبی صلی اللہ نے میعاراج میں میعاراج میں جب اللہ نے فرش سے عرش پر بلائیا اللہ نے فرش سے زمین سے عرش عرش کیا ہے قرآن اسے کہہ الرحمن علی العرش استواء لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بین هما وما تحت الثراء اللہ کا عرش ہے اللہ زمین سے عرش پر بلائی توجہ دیجئے گا بات ہمارے نبی نے اللہ سے پوچھ اللہ میں نے حضرت آدم سے میکر عیسیٰ علیہ سلام تک سب کی ہسٹری میں نے بیان کر دی ان کی صیرت میں نے میری عمت تو بتا دی اللہ میری صیرت کو کون بیان کرے گا میری صیرت کو میری ہسٹری کون بیان کرے گا اللہ نے کہا تجھے نبوت کا تاج پہنانے والا میں تیرے زندگی کے ایک ایک لمحے کو محفوظ کرنے والا میں اللہ سمد لے محفوظ کرنے والا میں قیامت تک تیری امت کے سینے میں تیری محبت کو ڈالنے والا میں تیری صیرت کو تیری صورت کو میں بیان کروں گا اللہ کون کہا ہے اللہ کس سے کہہ رہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ اللہ سمجھ لیں کی دعفی عطا فرمائے اب ذرا آسمانی کچھ باتیں کرنا چاہتا ہو کہ اللہ نے ہمارے نبی کو کیسے بنائے کچھ دیر سیرت پر بات کرنے کے بات چونکہ مجھے ساتھ ساتھ جو اس وقت حالات چل رہے ہیں ان حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے اب ایک مسلمان کی کیا زمداری بنتی ہے اس کے تعلق سے انشاءاللہ کچھ بات کرنا چاہتا ہو بڑی ہمت لے کر آیا ہو کیونکہ سرکل کا نام ہے ٹیپو سلطان سرکل اور آپ کو ایک بات تعجب لگے گی ایک ٹیپو پوری ہندوستان پر بھاری تھا اگر آج یہ جمعہ نہیں سمجھے تو کچھ بھی نہیں سمجھے ایک ٹیپو سلطان پوری ہندوستان پر بھاری تھا انگریز کتے یوں کہتے تھے ان کو کیا تعریف کرنے کا کمینوں کو جو ہمارے ہندوستان کو ستیا ناز کر کے چلے گئے ان کو کون سے تعریف انفاز میں بولنے کا ان کو تو گالی دے کر بات کریں گے وہ انگریز کتے یوں کہتے تھے جب تک سرزمین ہندوستان پر سیرے ٹیپو سلطان ہے ہم ہندوستان کی ایک باری زمین کو بھی نہیں لے سکتے آمین بولو زور سے یا تیز سکھے لوگ آنی دیکھ زندگی میں مجھے بولے بیان کو آتے تو بہت سادھ دیت ہی جمارہ کرو اللہ تم سب جنہ کو جزائق کر دی اللہ تم نا ویس ہستا و رکھ خوش رکھ رکھ آمین تو بولو کم سکم زور سے بولو خیر حضرت شیر محصول شیر ہندوستان ٹیبو سلطان رحمت اللہ و ایک ٹیبو سلطان سارے ہندوستان کے لئے کافی تھا اللہ و جس جگہ قدم رکھا ہندوستان اس کا تھا اور انگریز یوں کہتے تھے جب تک ٹیبو سلطان ہے ہم ہندوستان کی ایک بالی زمین بھی نہیں لے سکتے کیا پاور ہوگا کیا اینرجی ہوگی کیا طاقت ہوگی لیکن میرے مزرکوں میرے نوجوانوں یہ طاقت کہاں سے آئی یہ ہمت کہاں سے آئی وہ ماں کا صدقہ تھا ماں کی دعا کا صدقہ تھا کہتے کہ ان کی اممہ تحجد گزار تھی اللہ اکبر کبیرہ کہ ان کی اممہ حضرت ٹیبو سلطان رحمت اللہ علی کی اممہ تحجد گزار تھی تحجد میں اپنے بچے کو گود میں لے کر یہ دعا کرتی تھی اللہ ہمارا ملک غلاب ہے اسے آزاد کرنے والا ایک شہر چاہیے اللہ ہندوستان کے لیے میرے بچے کو شیر بنا دے ما تحجد میں اپنے بچے کو گود میں لے کر دعا کرتی تھی اللہ نے کہا اے اللہ کی بندی ماں کی دعا میں کبھی رد نہیں کرتا میں دعا خبول کر رہا ہو اور تیرے لخت جگر تیرے نورے نظر ٹیبو سلطان کو ساری ہندوستان کے لیے شیر بنا کے چھل ہوا اب تمہیں سوچو لوگ پورا ٹیبو سلطان پر بولت گرو تمہیں سیرت پر بڑھائی سا ٹیبو سلطان پر نہیں بڑھائی کہ تمہیں سکھے بیٹھائیں تو اس کے واسطے بھی یہ ٹیبو سلطان بنو کہ انشاءاللہ ہاتھ بناو ہاتھ اٹھاؤ بناو انشاءاللہ زور سے بولو نکاح میں بلتے نا الحمدللہ میں نے قبول کیا اس کے بعد ساری زندگی سبحان اللہ نہیں بولتا جن کے نکاح ہو چکے ماشاء ان کو اچھا تجربہ ہے اللہ سمجھ نہیں توفید آتا سٹیج تو سنیں گے انشاءاللہ ایک بات یاد رکھیں حضرت ٹیبو سلطان شہید رحمت اللہ کی مطلق ایک بات میں نے کتاب میں پڑی میرے پاس ہے شہید ٹیبو سلطان کتاب ہے میرے سیدھت ٹیبو سلطان دو سو تین سو سف ہاتھ پر لکھی بھی کتاب ہے ایک میرا بچہ بچپن سے لے اپنی موت تک تحجد کی پابند کرتا تھا کوئی معمولی بات نہیں میرا بچہ تحجد کی کیا کرتا تھا پابند کرتا تھا اور تحجد میں قرآن کی تیراب کرتا تھا زائر سے بات ہے تحجد پڑھ کر جس کی زندگی میں کبھی نماز ناغہ نہیں کبھی فجر نہیں جھوٹی اللہ اکبر وہ بچہ شیر دل نہیں ہوا تو یہ بزدل ہوگا آج ہمارے بچے بزدل کیوں ہو رہے کیونکہ ہم بچوں کو بزدل بنا رہے کارٹون دکھا دکھا ہم کتوں سے جانوروں سے اپنے بچوں کو ڈراؤ دے حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے بچوں کو اللہ سے ڈراؤ بچوں کو کسے ڈراؤ رہے بولو زور سے زور سے بولو آپ ایمان داری سے بتائیں دل پر ہاتھ رکھ آج باب اور ماں اپنے بچے کو کیسے ڈراتے چیزوں سے ڈراتے جس کی وجہ سے کیا ہو بن اور سلطان کی اممہ اپنے بچے کو کسے ڈراتی تھی زندگی میں کبھی تہجد رہا نہیں ہم نے ایک شیر کو چیرتے وے دیکھا ہے لیکن اگر ان کی اصل حصری دیکھیں تو بچپن سے شیروں کے بچوں کے ساتھ کھیلتے تھے اور یہاں بھی شیرہ بیٹھے تیبو سلطان سرکل میں شیرہ بیٹھے شیرہ وہ گلے پیش آواز تک نہیں بچاری خیر سمجھنے والوں کے لئے اشانہ کافی ہے خیر بنو کے تیبو سلطان انشاء اللہ بیچ بیچ میں آپ کو چارج کرنا پڑے گا ورنہ آپ سو جائیں خیر میں بات کنجیل کرتا ہوں جبراہیل تشریف نہ حضرت جبراہیل آئے جبراہیل جتنے فریشتے میں پیدا سارے فریشتوں کو جتنے فریشتے میں جمع سارے فریشتوں کو جمع حضرت جبراہیل نے آواز لگائی سارے کے سارے فریشتے جمع ہو گئے کہاں پر اللہ کیا عرش کی بات اب سب کھڑے رہے سب کھڑے رہے عدب کے سارے اب وہ کتنا عرش کھڑے رہے اللہ کچھ مالو کتنے دیر تک اللہ نے کھڑا کہ اللہ کچھ مالو اس کے بعد اللہ نے کہا جبراہیل ان کو بول جانے کے بات ان کو بول جانے کی ہو سارے تو ہو گا کوئی دگدال کا فریشتہ بلائے اور اس کے بعد تھیرا کرے اس کے بعد جاؤ تو دگدال کا ہو گا کوئی شانہ فریشتہ انہیں جبراہیل السلام کو بچھا بابا ہمیں رکوب میں آتے ہمیں سجدے میں آتے تصویح کر لیتے ہماری تصویح چھوڑا کو ہاں ٹھیرا کرے اس کے پاس ٹھیرا کرے کیا بلائے آئے ٹھیرے اب جاؤ کرنے لگ جاتا ہے بلائے تھے کئی کو ریزرم نہ سمجھ میں آری کیا بلائے کیوں بلائے ریزرم کیا بجہ کیا اب بلائے کاری سام کو بلاؤ ٹھیک ہے کاری سام آئے فرشتوں کو بلائے گیا سمجھ یہ بات کو میں کیا بتانا چاہتا فرشتے جمع ہوئے جب فرشتے جانے نے گیا اللہ نے کہا جاؤ ایک فرشتے نے کہا پوچھو تو صحیح کیوں بلائے گیا اللہ نے اس کا جواب دیا اے فرشتوں جس کے صدقے میں تمہیں پیدا کیا تم کو پیدا کیا اب اسے بنانے مالا ہو اس لئے اس کی شان کو چتانے کے لئے باقی رکھنے کے لئے تمہیں بلائے جاؤ اللہ سب فرشتے جانے لگے حضرت جبرائیل علیہ السلام یہاں دیکھیں میلے در حضرت جبرائیل علیہ السلام ہاتھ بان گئے وہ کھانے اللہ بابا تو کہی تیرا کیا کہ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جو جملہ کہا وہ سنیے گا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا یا رب عزت یا اللہ یا رب العالمین آدم علیہ السلام سلے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی کے پاس تیرا پیغام لے کر گیا تیرا میں سج لے کر گیا تیری باتیں لے کر گیا تیری کتاب لے کر گیا ہر نبی کا کام تُو نے مجھ سے لیا اب آخری نبی کو تُو بنانے والا ہے میرا کوئی کام نہیں ہے لیکن اے اللہ اس کی برکت سے تُو نے مجھے بنایا میں یہ چاہتا ہوں تُو جبرائیل علیہ السلام کرے اللہ نے کہا اچھا خدمت کرنا چاہتا ہے نوکر بننا چاہتا ہاں اللہ نوکر بننا چاہتا خدمت کرنا چاہتا تو دیکھئے اللہ نے کیا کہا اے جبرائیل جاؤ مدینہ کی سرزمین پر جاؤ اللہ حبی کہا جاؤ سب بولو مدینہ جاؤ جاؤ زمین پر جاؤ اور وہاں جاؤ جہاں میرا نبی قیامت کی ثبوت تک آرام کرنے والا ہے آج جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ علیہ سلم آرام فرما رہے ہے وہ جگہ جسے روز اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے اللہ پر اللہ نے کہا جاؤ وہاں کی مٹی لے کرا خاک مدینہ لے کرا کون کرے کس کا حکم ہے اللہ کا حکم ہے حضرت جبرائیل سے اللہ نے یہ کہا جبرائیل بہت عدب کے ساتھ لانا چوم کر لانا آنکھوں کو لگا کے لانا اس سے میرے نبی کا بدن مبارک بنانے میرے نبی کا بدن مبارک بنانے والا بہت احترام سے لانا آنکھوں کو لگا کے لانا چوم کر لانا احترام سے لانا بیادنے مت کرنا کیا نظام ہے اللہ کا حضرت جبرائیل علیہ سلام زمین پر آئے اور اس وقت جہاں مدینہ تل منورہ ہے وہاں پہنچے بہت عدد اور پہنچے اللہ کے دربار میں اللہ نے اللہ سے پوچھا اللہ یہ مٹی کہا رکھو یہ مقدس مٹی کار میرے عرش پر رکھو اللہ برکبیر ایک بات بتانا چاہتا ہوں بہت پتے سنیے گا دل سے سننا اس بات کو سارے علموں کا اس پر اتفاق ہے اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علی وسلم جہاں آرام فرما رہے ہیں ہمارے نبی ہم سب کے نبی امام انبیاء صلی اللہ علی وسلم اس وقت جہاں آرام فرما رہے ہیں وہ مٹی وہ مٹی جو حضور صلی اللہ کو چھپٹی بھی ہے لگی بھی ہے وہ مٹی کے بارے میں حضرات علماء فرماتے اللہ کہہ رہے کہ اے جبرائیل میرے عرش پر اس سے رکھو اللہ اللہ رکھو کہا رکھو میرے عرش پر اللہ نے کہا جبرائیل جنت میں جاؤ کہا جاؤ بولو سا جنت میں جاؤ اللہ کیا کیا لاؤ اللہ کیا کیا لاؤ اب سن اللہ نے جبرائیل جنت میں جاؤ جنت کا مس لے کر آؤ جنت کا کافر لے سن سن بول کیا یہ بات میں رہ counsel جنت کا مس لے کر آؤ جنت کہ زافران لے کر آؤ جنت کا کافر لے کر آؤ جنت کاس لے کر آؤ حس زافران کافر اور سن ये चार चीज़ेब आकर पहीं अला नेंका जिवी जाू झीब्रैईल चाओ जन्नक में जा तीन पानी लेकर आओ तेको कुरान से बता रहे हूँ और ध्यान से सुने तीन पानी लेकर आओ किटने पानी कहां से लाना Ay औरे बोलो jetzt कहां से लाना वो पानी, एक पानी तो वो है जिसको खुद अल्लाह रब रिज्जत अपने हातों से पिलाएंगे अपने हातों से क्या करेंगे पिलाएंगे, अपने हातों से अल्लाह पिलाएंगे जिसको पुरान में सुरे वाकिया में अल्लाह नियो बयान किया एक पानी तो ये माय माईम जिसे कहें थे दूसरा पानी लेकर जिसको कुरान ही लुका माय रहीक लेकर ये जन्नत का पानी है जिसे अल्ला सिर्फ नभीयों को पिलाए बालाएकार जिसको पिलाएंगे नभीयों को पिलाएंगे और इसका कुछ पानी मिक्स करके सारी जन्नत को पिलाए जाएगा बहुत दूसरा पानी जिसको सुर्य दाहर ने, 29 पाने मं अल्लाझ परमा रहे अ रिमरा ञेक, तो समी सालसबीदा सलसबीर तो कितने पानी हो गए तीन पानी हो गए एक माए माईम हो गया एक माए रही हो गया और एक माए सलसबीर हो गया तीन पानी इससे पता चला कि आठ चीजे हो गए कितनी चीजे हो गए आठ चीजे हो गए सबसे पहली चीज मदीना की मिट्टी सबसे पहली चीज क्या म जदीना की मिटि अब उसके बाद जन्नत का मुश्ट जन्नत का जाफान और जन्नत का काफूर जन्नत का सुंबूल किसे कहते हैं। सुंबुल जन्नत के पवदे को कहते हैं क्योंकि खेदी बाड़ी करने वाले उनको जन्नत का पवदा उसको आसान अलफाज में जन्नत की घास जन्नत की घास और पानी कितने तीन माए माईन, माए रहीक माए सलसवी ये तीन पानी कुल मिलाकर कितनी चीज़े हुई आठ चीज़े हुई अब ज़रा तवज्जु दीजेगा हद्रत जिब्राईल अलेहिस्सलातु असलाम ने अल्ला से कोच्छा ऐ रब जुल जलाल ऐ रब जुल जलाल ये जो मदीना की मिट्टी तुने मंगाई है इससे क्या बनाने वाला अल्ला ने का जिब्राईल इस मिठ्टी से मेरे नभी का मुधद्स बतंग बनाने वाला अल्ला हुपर उसके बारे आगे सुरिएगा अज़रती जिबराईल आले इससलाम ने फरमाया ऐ रब जुल जलाल ये जगनत के मुष्क से तू क्या बनाने वाला अल्ला हुपर मैं मेरे नभी का लगु मुबारक बनाने वाला, अलौह बर्व, मुष्क से क्या बनाने वाला? लगु बनाने वाला, अब एक बात मैं आपको पॉइंट की बताना चाहता हूँ, खिस्वा अहद में हुदूर अकरम صلی اللہ علیہ وسلم के बदने मुबारक से यानि आपके चेहरे मुबारका में दो दान आपके तूड गए शहीद हो गए और खुन निकल रहा था हजरते मालिक बिन सिनान रजी अल्लाह तालाह ने अपने दोनों लब्ब में दोनों हातों में खुन को लिया अपने दोनों हातों में लिया सुनो टिपू सुल्टान सरकल वालो दुद्दान वालो सुनो हभी मुस्तफा साथ स्वासलम की सीरत तुमारे सामने बयान कर रहा हूं यूँ खुन भड़ा हुआ है का जाओ इसे जमीन में गार देना किसने कहा हुदूर अकरम स्वालाओ अल्यूसलम ने उन्होंने खुन लिया कौनी में गए और खुन को मुझे लगाया और पुरा खुन पी गए अल्लाव अक्बर पुरा खुन पी गए उसके बाद थोड़ी देर के बार आए हाथों को खुन ऐसे ही लगा हुआ है अल्लाव अकबर हाथों को खुन ऐसी लगा हुआ है हबी मुझे अल्लाव अबुरा पुछा अच्छा खुदकर अच्छे तरीके से करना रहे नहीं गड़ा é तो तो स्थाबी ने फर्माया या रसूल ALLAH peace से आपके खोर को कैसे गडा सकता हो उस खीम की खो को मेंने पी लिया उस खोर को मेंने पी लिया उस वोक्त हडिरी मुस्त्व अंट उने फरुमाया क्या फरुमाया आप ने फरुमाया राँ मालिक तुम्सिनान मेरे रब का वादा है मेरे रब का वादा है जिस चीज़ को मैं हाथ लगाता हूँ उस पर आग हराम है तूने तो मेरे खून को पिया है खून को नहीं पिया तूने जन्नत के मुश्क को पिया है तुझ पर जहन्नम हराम तेरे पुरे खानदान पर जन्नत वाजिद पुरो कि अभेजारई तो नहीं करने के इस खाकर आये घर से क्या भी बोलना नहीं करो तो जन्नत के मुश्क से नभी का लहू बनाओंगा किसने कहा अल्ला ने कहा जिम्राइल अल्यस्वार ने बोचा आई रब जल्जलाल जाफरान से क्या बनाओगे जाफरान के सब्जिसे के लिए जाफरान से क्या बनाओगे अल्ला ने फर्माया गाजा फरांसे नभी की लगे बनाओंगा नसे बनाओगा। आगे बात शुर। का वो सुमूल, सुमूल, जन्नत की घास, जन्नत का पौदा, इससे क्या बनाओंगे, क्या कहा अल्ला ने देखिए, अल्ला हुआ अग्बर, अल्ला ने कहा, ऐ चित गईल, बताते सारे इंसानों को, मेरे नभी की दाड़ी, मेरे नभी के सर के बाल बनाओंगा, बहुत बड़ी बाल जा, अब पांच चीज़े हो गए, अरे होई कि नहीं पांच चीज़े, अब बच्ची की जन्नी चीज़े, तीन चीज़े, जन्नत का पानी, वो भी तीन दरह का पानी, जिबराईल अभी लगी असलाम ने बहुत अदब से, के लिए बताओ, ये बताओ, बहुत कीमती पानी जिसको आज तक किसी फरिष्टे नहीं नहीं देखा अल्ला हुआपर किसी फरिष्टे नहीं नहीं देखा अल्ला हुआपर कीमती पानी से आप क्या करोगे अल्ला हुआपर अल्ला ने कहा मेरे नभी का लुआपे तहन बनाओंगा मेरे नबी का लुआ पे तहन बनाओंगा यहीं ठोख मुवारत बनाओंगा और मेरे नबी का पसीना बनाओंगा मेरे भाईयों एक बात आपको बताना चाहता हूँ याद रखोगे इंशाल्ला याद रखोगे इंशाल्ला जोर से बोनो सुनो कहते हैं हज़रत अबुबकर सिद्धीक रजियाल्ला आनु जब अल्ला के नबी शाल स्वाल को लेकर मक्का से हिजरत करके राप के वक्त में घारे सौर पहुँचे बहुत उंचा पहार है बहुत सारे हाजियों ने उम्रा करने वालों ने उससे देखा है दिल से सुनना मेरी बात को अल्ला वबर चुके आज तो रोड बना हुआ है आज से चौदा सौ साल पहले की बात दुश्मन पीछे है और हतियार लिये खड़ा है के लौज बिल्ला हम हभी बे मुस्तिफा साल स्वाल को गत्ल कर देंगे और ऐलान था जो मुहम्मद का सर लाएगा हम सो उत इनामे देंगे आईलान हो रहा है और अल्ला कहरे के मेरे पेगंबर तुझे फिकर करने की जरूरत रही है हमने बच्छबन से लेकर अब तक और क्यामत तक तेरी हिवाज़त का जिम्मेदार हमने बनाया है अपने आम को बनाया है तुझे खरोज तक आज नहीं आने देंगे तुझे आज तक आने नहीं देंगे ये पलाइग बना रहे है इनको पलाइग बना दे ले ये पलाइग बना रहे है पलाइग बनाना इनका काम है बिगाड़ना मेरा काम है अल्वा किरें कि ये पलान बना रहे ते या ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे, वैसा करेंगे, अईसा करेंगे कि इनके परामिंग को इनके साजिसों को आउंदा करना मेरा कांग जाए आखना दो कि वाक्त पानी की तरह गुसर जाएगा, एक एक मिनत कि आपके पास सुरीएगा, जब मक्कावारा ने मिन कर ये कहा कि नौस बिल्ला हम जो भी इमाम अन्बिया का सर लाएगा हम सो उट इनाम में दे। एट उट की पच्छास हजार रुपे के बार देगा ऐसे कितने उट जोर से बनो प्लान हो गया मक्कावारा गली गली में गली गली में गली के इस तरफ गली के इस तरफ इंसान हत्यार लिए खड़े हैं कि ये आएंगे और हम को लेकिन अल्ला क्या गया है अपने घर में अपने घर में अपने घर में अल्ला ने का मेरे पैङंबर बाहर दुस्मन तेरा इंतिजार कर रहे हैं मेरे पेगंबर बाहर दुश्मन तेरा इंतिजार कर रहे है तेरे खतम करने का प्लान बना चुके है तर्वार इस्तिक्वाल में लेकिन इन बेवकुफों को पता नहीं है वो तर्वारे तुझे सलाम करने वाले है क्या करो अल्ला करें देखिए कुरान के रहा है आप जिस घर में रुके में थोड़ी सी मिट्टी उठा ले किसको उठा ले भोलो जोर से मिट्टी को उठा ले मिट्टी उठा ले और आप एक काम कीजिए जैसे आप घर के बाहर निकले ना ये सब आके भाड़ कर खड़े है और पुरे प्लान के साथ कड़े हैं आप क्या करो वो मुट्टी भर मिट्टी जो है न वो डाल दो हबिबे मुस्तफा साथ सालम ने फरवाया पूरे मक्का में लोग खड़े हैं सब के हाथों में हाती आ रहे हैं मेरे मारने की बलानी हो चुकी है ये एक मुट्टी मिट्टी क्या काम देगी अल्ला ने का मेरे पैगंबर जवाब सुनिएगा मेरे पैगंबर मिट्टी फेकन आता काम है इनको अंधा करना मेरा काम है सुछान अल्ला दोनो एक बार ये तेकंजुसा कसम से कहीं नहीं देखा है हसरे भी कितनी बड़ी बात है क्या कहा पूरे मक्का में गड़ी गड़ी में कुचे कुचे में घर घर पर नबी के दुश्मन खड़े हैं कि इसको खतम करे गड़यें और आल्ला क्या करें बड़ान करना तुम्हारा काम है अर का मेरे पगुम्बर जैसे आज ये दश्मन तेरे लिए पुलान कर रहे हैं सुन्ने तेरी उमत को बता दे कि तेरी उमत जब तेरे कल्भे को लेकर चलेगी तो इसके लिए ऐसे ही प्लान बनाए जाएंगे फोल नहीं बिचाए जाएंगे काते बिठाए जाएंगे प्लानिक हो रही होगी सब कोशिचे होगी लेकिन ऐए पैगंबर ऐए मेरे हबीब जैसे हमने तुझे बचाया है तेरी उम्मत को बता देना हम आपकी उम्मत को भी बचाएंगे बहुत बड़ी बात है ये जैसे हमने तुम्हें बचाया मक्का में बचाया मदीना में बचाया हर मैदा में बचाया ए नेरे पैगंबर हम कसम खाते हैं आपकी उम्मत को भी बचा बना इंसाथ है गबराओं नहीं गबरानी के जरुरत नहीं हमारे साथ कोई नहीं है लेकिन हमारे साथ कौन है जोर से पूरी सरकल गोंजनी चाहिए कौन है और जब तक वो है अल्लह की तसंबाल भी बी का नहीं दूस्ट एं मक्का के घर घर पर जुस्टमन खड़े है और सब के दिन में क्या है कि मौका मिलता ही चौका मार देंगे सोच इनाप में मिलेंगे अल्लह क्या कहरे अल्लह की नभी साथ सल्बम ने बुज़ा ये मुट्टी भर मिट्टी क्या काम देगी गब फेगना तेरा काम है अल्लह की नभी साथ सल्बम जैसे ही भार मिले क्या बताओं उस लोगो अल्लह की अक्पर दिल के कानों से सुनना हभी मुस्तफा साथ सल्बम ने ये मिट्टी उठाई ये फेगी और उसके बाद हाए हाए वो तलवारे यहां देखे इस तरह वो हदियार इस तरह इदर से भी इदर से खड़े ऐसे अल्हा के तलवारों में से ना सल्बम ने कह वाज़ाई रही क्या माज़़ रही क्या माज़ रही ने दुश्वलिए खडे है लेकि अल्ल्ह ने आपके इस्तिख्बार का उकम बिया है वह पुर्य अमकावाले आखे रगड़ने अल्ला के लिए साथ अना फरमाते मैं देख रहा हूँ उनके आखे खुले हुई है लिकिन मैं उनको नजर नहीं आता हूँ क्या शान है क्या शान है काफूर काफूर जो मुनाना उसके बारे मैं आपको ये बात बता रहा हूँ मुश्क के बारे में बता है उसके पर एक वाकिया मैंने आपको सुना है जाफरान के बारे मैंने आपको बता है उसके बाद आया क्या काफूर उसके बाद आया वो तीन पानी जिससे फसीना मुबारक बनाया और जो है लुआबे ये सारी चीज़ें बताएं मैंने आपको इस पर एक माक्य आपको सुना रहा हूँ चलते चलते अला के रवी साह सम्म हज़रत अबुबकर शिदीक रजी अल्ला के घर पर पहुँचे अबुबकर को खड़ा किया का चलो जाना है जनत का हुकम है का बिल्कुल तैयार हूँ या रसुल आपको रात का वक्त है और घारे सार पर पहुचे यई पहाड बहुत उचा है बहुत उचा पहाड है अल्लाव अबबान जाएए हज़रत अबुबकर शिदीक रजी अल्लाह सामान को अपने हाथों में लिया हभिब मुस्तिफा स्लालाह या जान ो को अपने कंगों पर लिया अब्सों बच्चों को प्यार से कंगे पर ले चे मुझा करते हाई हाई क्या मताओं तुम्हें अल्ला के नभी साल स्वाल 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 को हजरत अबुबकर शिद्दीग ने कहा लिया कंदे पर लिया और पूरा पूरा पहाड पूरा पहाड उपर लेकर चले अल्ला हब्बर उसके बाद आके की बाद सुनो जो मुझे पॉइंट की बात बतानी है वो ये कि जब आप उपर पहुँचे हजरत अबुबकर सिद्दीग को एक पत्रा पसीना नहीं आया किसे ने पूछा अबुबकर तुने इमाम अभिया सल्लाला हु आल्यु वसल्म को अपने कंदे पर उठाया तो भी मुझे लगी वसल्म में बहुत मुझे तु ठकानी तीरी कमर में दरद नहीं हुआ तेरे हाथों में दरद नहीं हुआ अबुबकर सिद्दीग रजी अल्लाहु ट्रा नहीं पर्माते है ल्लाहु अक्बर सुनिए गाध्यान से حضرت ابو مکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ कास ऐसा होता कि मैं सारी जिन्दगी हुजूर को अपने कंदों पर लेकर चाथा का वज़ा क्या है रिज़न क्या है कारण क्या है क्या वज़ा है कि तुम हबीर मुस्तफा ﷺ को सारी जिन्दगी अपने कंदों पर लेकर जाना चाहते थे कहा तुझे क्या बताऊ हजरत ابو مکر सिद्धी कह रहे है क्या कह रहे है कि तुम्हें क्या बताऊ कि ज़त मैंने हबीर मुस्तफा ﷺ को अपने कंदों पर उठाया है मैं पहार चलने लगा हूँ हाई हाई मैं जैसे जैसे पहार चलते जाता था मुझे लगा बहुत मसंद होगा क्या फरमाया जैसे एक गुडिया होती है गुडिया रेशम की ऐसे बें उठा कर लेकर ले अर आगे फरमाते रब काइनान की खसम सारी जिन्दगी मुझे खसमू लगाने की जरूरत नहीं पड़ी क्यूं कि मैंने मेरे नभी को अपने कंदों पर उठाया था वो बदन जो मेरे नभी को लगा है अल्लाव अकबर वो वो जो कदम मुबारक वो जो तनमे मुबारक मेरे नभी के मेरे सीने को मेरे पेट को लगे है मेरी मौत तक हुश्बु मेरे बदन से भूट भूट कर निकलती थी लोग पूछ्ते थे अली पूच्टे उस्मान पूछते अब्दुर्रह्मान बिर आफ पूच्ते अबुर्हमान बिर उफ पूच्ते निसनось मगाया है या ठोडी सी हमें में लगा दे हदरते अभुबकर के आंखों में सुआ आते कहा कि यह खुष्मु मगाई नहीं है रवने लगाई चश्री लिखते हुए कैसे लगाई आप पहार लेकर चणाबे बों हैं सुनो एक बास सुनो ध्यान से बहुतुपे ह्ला कि दि وश ने फाया पर उठा ऒशन कर लिए थी बहुत बड़ी खिंवति ए बहुत बड़ा माकाम नभी को ईठाया और नभी को उठा कर जो है कंदों पर लिया और गारे सौर तक गए हाई हाई अल्ला के नभी स्वाइब ने फरमाया अबुबकर अबुबकर तुने दुने दुन्या में मेरा बहुत बड़ा अहसान किया है क्यामत में मैं तुछ पर अहसान करूँगा मैं तुछ पर क्या करूँगा बोलो ना अ कौन कह रहे ओल्ध के निभी ंद्रीन हालाइए सब्सुम्हारे दुनिया-मत में मैं तुझा करोंगा या मंतुछ पर क्या करूँगा आहसान करूँगा देए तू भी इजास्त नहीं देता मेरा रभ इजास्त नहीं देता वरना आई अबुमकर मेरा दिल चाहता है कि तुझ अब अपने कंडू पर उठाओा हूँ लेकिन तू कभी मेरे बदन पर सवार नहीं होगा और अल्ञा भी इजाज़त मैं देगा तू भी इजाज़त रही देगा लेकिन तेरे इस एहसान के बदना कयामत में चुका होगा कहां चुका होगा हम वो मनजर अपनी आँखों से देखेंगे इंशाला तो बहुत अला रहम करें तुम्हारे उपर कयामत का मनजर होगा सारे अंबिया सबकी जुमानों पर एक ही जुमा होगा या रबना नफसी नफसी जितने भी नभी हैं जितने भी लोग हैं सारी इंसानों के जुमानों पर होगा या रबना नफसी नफसी एल्ला हमारा क्या होगा अल्ला हमारा क्या होगा सब की जुमानों पर एकी जुम्ला या रबना नफसी नफसी या रबना नफसी नफसी क्या मतलब इसका ऐ अल्ला मेरा क्या होगा अल्ला मेरा क्या होगा सब की जुमानों पर होगा एक होगा जिसकी जुमान पर होगा या रबना उम्मती उम्मती या रब्बना उम्मती उम्मती अल्ला मेरी उम्मत का क्या होगा ये कौन होगी ये जुन्ना कहने वाले सारे नभी कहते हैं ये एक ही नभी होगा जिसकी जुमान पर होगा या रब्बना उम्मती उम्मती और वो कौन होगा وَمُحَمَّدُ الرَّسُولُ اللَّهُ ﷺ होंगे اللہ جہو جمال میں होंगे اللہ غصے میں होंगे اللہ کی غصے کو کوئی ठंडा نہیں کر سکتا جنت कापेगी جہنم कापेगी جہنم کی कपकापाट کو دیکھ کر اللہ سنو میرے بزرگوں میرے نوجوانوں میرے بچوں سنو جہنم جب اللہ کے خوف سے کापेगी اس کی कपकापाट को रोकने के लिए सतर हजार زنجیریں लाई जाए सतर हजार زنجیریں चैन जिसे कहते चैन आपने देखा है सतर हजार زنجیریں एक زنجیر के कड़े को पकड़ने के लिए सतर हजार फरिष्टे होंगे मैं समझे आप तेरी बाट का यह जो कड़ा होता है इसे एक को जोड़ा जाता है एक कड़ा दुसरे कड़े को मिलाते है तो चैन बरिदे जाती वो एक कड़े को पकड़ने के लिए सतर हजार फरिष्टे होंगे अब अंदाजा लगाओ सतर हजार जंजीरे एक जंजीर के कड़े को सतर हजार फरिष्टे पकड़ेंगे कितने फरिष्टे होंगे अल्लाव अपर कभी रहा फिर भी जहन्दम कापेगी कंट्रोल से अनकंट्रोल हो जाए क्या हाल होगा जंजन्द कापेगी नभी कापेगे सूरज कापेगा अब अब अल्लाव के घुस्से को ठंदा करना करेगा तो कौन करेगा हाए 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 आवाज लगेगी लिमनिल्म cred लिमनिल्मॉ खुलयो अब्लाह की तरफ से आवाज होगी किसकी बात्षा किसकी हुकुमत किसकी कुर्शी मैं बड़ा मैं बड़ा करने वालों बताओ तो सही आज को बड़ा अवाज आई उपर लिबनिल मुल्कुल्यों आज किसकी बात्षा रात है आज कोई बात्षा आवाज आई उपर होश नहीं इनको आवाज नहीं आएगी फिर आवाज अल्हा खुद देंगे पहले भी बात्षा मैं सिद्धी बात्षा को नहीं बोलो ना जोर से बोलो अठारा हजार मखलुकात का तने तना बात्षा कौन क्या करें पहले भी बात्षा मैं आज भी बात्षा मैं क्यामत तक बात्षा मैं रहूंगा उसको कुरान के रहा है क्या पुरान का जुम्ला है का पहले भी मैं बात्षा था आज भी मैं बात्षा हूं क्यामत तक मैं बात्षा रहूंगा अभी बात्षा अभू अभाई भी बात्षा है प्रिया वात्ति के शिरू न है जिसको कुरान करें हेल जजाउल इसान इंले इसान हमारे कौन से कौन से हैसानात के बद्ला तुम चुन चुका होगे हमारे नभी नहीं लगा क्विछा बद्लामारे के रहे आरसे होगे अल्ला हमें समझने कि तुभी गदा जाहिए बुमाएं अन्ला का अर्स कापता होगा जिसे कॉराइन कियरा हुआ और रहमाः अलाल अर्सिस्तावा और लिकापता होगा तो सहामा नी पुछा अल्ला का घुस्ता महबद में कैसे बदलेगा का मैं आईस्त, आगे बढ़ का मैं आईस्त, आगे बढ़ु ना सुरिए, कहते हैं, मेरी अम्मत में जो सबसे अफजल तरीन इंसान, अन्बिया के बाट जो सबसे ज़एदा मुकर्रम होगा, उसका मैं हाथ पक्रूँगा। कों के बें? अल्ला के नबी, सल्ला लाव लियुक्त फर्मारें, मैं उसका हाथ पक्रूँगा, और हाथ पकर कर अल ये मेरी अम्मत का अबू बकर है, समझ ले बाट तो, ये मेरी अम्मत का अबू बकर है, बास, इतना कहते ही, हज़रत अबू बकर सिद्धिक के चहरे पर, अल्ला अचलना जला लहू वाभन लहू की नजर पड़ेगी, और अल्ला का गुस्णा महभत में बदल जाएगा, एक बाट तो समार ला लो, अल्ला रहम करना देखो तुमरे पर, इसालब ले बोलो जली से, महभत में बदल जायेगा, अल्ला कहेंगे, मेरे नभी क्या चाहते हो Allah के नभी सासरन स्था फरमाएंगे जैसे तेरा गुछ सा अभुवकर को देखकर ठंडा वो गया वैसे वैसे मेरी उम्मत पर रहम कर चन्नक का फैस्रा कर दिया है अभुवकर बुलाने तेरे नभी की उम्मत को फैस्रा कर दो इंशालला कियामत पर देखेंगे बोलो इंशालला कहा देखेंगे जोर से बोलो कहा देखेंगे किसको देखेंगे हजरत अबुमकर सिद्दीग को भी देखेंगे बोलो इंशालला और किसको देखेंगे इमाम अन्बिया जनाब मुहम्मद रसुल अल्ला वो टिपू सुल्तान सरकल के लोगा आए ते वे बस मजे बुला लिए बहुत साथ देते हैं भी तुम्हारा तुम्हे आओ यह ते सुक्के लोगा का नहीं दे क्या मैं खेर मैं आगे बार कंचिन्यू करदा हूँ यह हबी मुस्तफा ुस्यूश्वेली की सीरत है तो ललह ने हुजूर आकरम, साथ आफ तुम्हें, कितनी चीजोंसे बनाया, आज चीजोंसे मदीने की मितीली जन्नत का मुश्क लिया, जन्नत का जाफरां लिया, जन्नत का जाफूर लिया, जन्नत का सुमूर जन्नत की घास लियी और पीन बारी लिये, इस से खुञूर करम S.A. के जसत अतहर को Allah ने बनाया, और Allah ने यूं कहा, रभ मुहम्मद ने रभ मुहम्मद ने रुह मुहम्मद से पूछा बता तुझे की से बना इसको किसी शाइर ने यू कहा शाइर रसूल हजरत हसान भी थाभित हर्माते इस दो शेर के बारे में सुनिए गा, ये दो शेर के बारे में हज़रात जो आपना फरमाते इसका सही से तर्जमा आज तक कोई नहीं कर सका, ये जो शेर इनों ने पड़ा है, हुजूर अकरम स्थाओं स्थाओं के बारे में वाँसन मिन कलमत रागत तॉईनी वाज्मल मिन कलमत लिदिन निसाओ खुलिगत मुबर्रां मिन कल राइब का अनका कद खुलिगत कमा तश्याओ इसका तर्जमा मैं आपको सुना देता हूँ हजरातِ حसान, हुजूर अकरम स्थाओं अल्लाह अलियु असल्म के बारे में निसाओ, बिल्कुल सही बात है आप जैसा खुमसूरत किसी आँख ने नहीं देखा, आगी की बात सुनो वाज्मल मिन कलमत लिदिन निसाओ क्या मतलब इसका, आप जैसा खुमसूरत बच्चा किसी आउरत में आज तक नहीं जना हम सब जो है न मिट्टी के बने हुए हम सब किसके बने हुए है अरे बनो भई, मिट्टी के बने हुए मिट्टी के बने हुए मिट्टी में ही जाना है फरिष्टों को अल्ला ने नूर से बनाया है अल्ला ने अपने नूर से बनाया है बहुत बड़ी बात था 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 थ आप जैसा खुम्सूरत बच्चा किसी आउरत में महीं जना है। एक बात काम की आपको बताना चाहता है। अल्लाग के नभी शाल से जब अर्श पर गए मेराज में तो सातो आस्मानों में एक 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 नभी से मुलाकाथ हुए। हदरत यूसुफ अलिएसलाम की भी मुलाकाथ हुए। किसकी मुलाकाथ हुए। जोर से बनो। हदरत यूसुफ अलिएसलाम की मुलाकाथ हुए। अब सब जानजे हैं हदरत यूसुफ मुलाकाथ हुए। तो हदरत यूसुफ को देखकर हबीब मुस्तफा साथ स्वासलम ने फरमाया यूसुफ अल्ला ने तुझे बहुत खुब सूरज बनाया है तारीफ की तो हदरत यूसुफ अलिएसलाम ने फरमाया मैं चिराग हूँ आप सूरज है नहीं समझा आप तेरी बात बहुत बड़ी बात है का मैं चिराग हूँ आप सूरसे और चिराग का सूरज के सामने कोई खाम नहीं होता और यह फरमाया अल्ला के नभी ये आपकी खुब सूरती का सदका अल्ला ने मुझे दिया है आपके खुब सूरती को देखकर तो चांद भी शर्माता है सूरज भी शर्माता है जिसको पुरान यू कह रहा है सुनिए गा वश्शमस वदुहाहाः वालकमर इदा तलाहाः वालनहार इदा चलाहाः वाल्लैन इदा यौसाहाः आई मेरे परगंबर तेरे खुम सुरज चहरे की कसम तेरे खुम सुरज चहरे की कसम तेरे मुस्कुराते चहरे की कसम अल्ला सुरज की कसम क्यों खा रहा है अल्ला सुरज की चांड की कसम क्यों खा रहा है एक कर۔ है और रानि नेरा शotya को देख में कर चापन्लभ सूरज में शर्मा आता है जब स्कति आंई के सब्सक्रण बहुत है कितना खुम्सोन कैते हैं। इंचा अल्हां कायामत पिसे द काहती हुआ ताया करने, तो सब्सकsc कर में, मैं हाद मीच्छे करे होते जिए देखेंगے इंशा Allब दो जगे देखेंडे कितने जगे बोलो नवाई कितनों जगे दो जगे एक कयामत में हश्र के मैदान में और एक बोलो भाई जन्नद दैखेंगे इंशा Allब तो अलला से द्वा करो अगर इमान पर मौत है इन्शालला जननत पकी है इमान पर मौत जननत जननत पकी है अला का बाधा है तो दु दुनिया में एमान पचा है जिसन पर मंगयान को अमगये इमान को एपने आपले हां आएंगे फाले मानी आएंगे वें लेकिन देख इमान सरामत रखना तेरी जन्नत वाद आता है मोझे मेरे बुज़रगों मेरे भाईयो मेरे जहां भी वह यानात होते मैं एक बात जरूर करता हूं हम सब के सीने में एक चिराग है उस चिराग का नाम चिराग मुहम्मदी है बहुत भ्यान से सुनना हम सब के सीने में या जितने बैठे वे हैं जितने बैठी भी है उन सब के सीने में एक चिराग है वो चिराग का नाम है चिराग मुहम्मदी चिराख कहा है ये चिराख अल्लाह के अर्ष का है अल्लाह कह रहे इस चिराख को हमने जलाया है ये चिराख कहा रहता है का ये मुमिनों के दिलों में रहता है वो चिराख का नाम क्या है ला इलहा इल्लाह मुहम्म्मद रसुल अल्लाह कहा हमने इसको सेट किया है व्मिन के दिल में ये जब तक सैट होगा. तब तक इनका बाल वी बीका ने ईो सेक्ता. इस को किसी शाहिद ने कहा, फानूस बंकर जिसकी हिवाजद हवा करे, वो शमा किया मुझे जिसकी हिवाजद खुदा करे. नहीं सयरे मेरी बात करूँ. फानूस पनकर जिसकी हिफाज़त हवा करे वो शमा क्या मुझे जिसकी हिफाज़त खुदा करे जाय सी बात है हम सब के सीनों में हमारे दिलों में एक चिराग है उस चिराग का नाम चिराग मुहम्मदी है अल्ला की कसम जब तक वो चिराग हमारे सीनों में है हुजूर की दूआ का साया हमारे सरों पर है अल्ला की मदद का मादा हमारे सरों पर है जब तक हुजूर की दूआ हमारे साथ है हमारा कोई कुछ ने विगा सकता इसलिए अल्ला ने का मेरे बंदे राई के डाने के बराबर अपने इमान को बचा कर लेकर आ तू जिस दुन्या में रहता है कोई दुन्या तूने देखी नहीं है इतनी बड़ी दुन्या मैंने बनाई है तूने सिर्फ दुबडाल का नूर गोकाग देखा है बेलगाम देखा है बेलूर दिल्ली देखा है हजवेर देखा है लेकिन मेरे बंदे सारी दुन्या का तुने सफर नहीं किया है बहुत बड़ी जमीर मेले बराई है मेरे बंदे एक तो जमीर है ये एक हिस्सा है तीन हिस्से तो पानी है ये भी तो जमीर है मेरे बंदे इतनी बड़ी दुन्या को तुने देखा नहीं और आज तक वो लोग वहां गए नहीं, जो गया, वो वापस आया नहीं नहीं समयाब फेडिपाद, जो गय थे जहगणे के वास्ते वोओ वापस रहा और आते भी नहीं, और जाते भी दिखो कुछ काम, Алला के है, कुछ काम इह इंसानों के, अल्ला क्या बोलते मालूम है कि अत्ता काम भी वक्ता कर लेते खा लेते पी लेते रहो बहुत खोदने की कोशिश लखो करू ना तो तुम्हें खुद खुद खोदे जाओ नहीं समझने वालों के लिए इशाना काफी है बहुत बड़ी बात वाँ अल्ला क्या बुर रही ताकत है मेरी ख़ुद आ है इसे ना कोई आच तक देखा है ना देख बाया है अगर किसी ने देखा है तो मुहम्मद Anasun अगर किसी ने अपनी आखों से देखा है तो वो सिर्फ एक है उसका नाम मुहम्मद रसूल अल्ला है मेरे बंडों तुमको इमान दिया है इमान मचाओ हम तुमारी जन्दर बचाए अल्ला समझे नहीं कि तो अफिर अफिर अफमारे ए क्या करें अल्ला तरहा कि राई के ना किसे कहते हैं उपिट में डालते हैं जो खाते हूं तो मालूं अब नहीं खाते हैं उन्हों परिशान है क्या मोले कारी सर्थ अब तुम्हें हर बात करता हूं और रवक्त बहुत हो जाएगा और राई के मस्तुरत को अच्छा वाल मक्या तो इनके वास्ते से वह राया और राय के दाना बिल्कुल जर्रा बराबर ना करें इस दुनिया से दस गुना बड़ी जन्नत देने का बाता करता हूं सुनाध्याद, जब अजान होने लगे, सुना ग्याज़ जब अजान होने लगे तो अजान का जवाब देना अगर जवाब नहीं दे सकते तो कम से कम अदब और एहतराम के साथ अजान सुना कौन कौन करेंगे इंशाओं अल्ला सब को आपर की दोफे उधाफे क्योंकि आजान में सबसे ज़दा किसका नाम लिया जाता है बोलो भाई, जोर से बोलो है न? अल्ला हुआपर पूरी आजान में किसका नाम है अल्ला कह रहे तू मेरे आजान का एहतराम कर मौत के वक्त मैं तेरह एहतराम करोगा बहुत बड़ी बात देखो मौत का जाम मुझे भी पीना है, आपको भी पीना है, मौत का जाम मुझे भी पीना है, वो मौत का प्याला आपको भी पीना है, कोई हमेशा रहने के लिए आया नहीं है, सब को मौत से गले लगाना है, चाहे मुहबत से लगाओ, चाहे जबर्दस्ती लगाओ, खुरान करा है अई नमातकुन उयुदरिकुमुल्मवतुवलावकुल तुम फी बुरू जिम्मु सैयदा अल्ला करे तुम जहां कहीं भी रहों कहीं भी छुप जाओं मौत तुमें छोड़ने वाजी है नहीं है कम मौत किसी ने किसी को छोड़ा नहीं है तो कहा दो काम कैते काम सबसे पहले अजान होने लगेए तो ऑजान क्या करो जवाब दो कोई कोई भी हाड़ काम-μुश्किल काम-आसान काम फॉरन बंग करो आदान-국ि तबज्चियों से सुनों बुखारी शरीप के भाहत हैohn अज्छियों के अलफाज को कम से कम दहुराओ और तो सी बी अजान दोरा, उसका जवाब दे, खमूश हो जा, मुबाइल में गेम खिर रहा है, अपना गेम बंद कर, अपना गेम बंद कर, अपना मुबाइल बंद कर, मेरा नाम तेरे सामने लिया जा रहा है, मेरा नाम तेरे सामने, तेरे कानों में आ रहा है, तेरी कितनी बख्किस्मती है, मेरे नाम को सुछ कर भी तेरा मुबाईल बंद बने हो, सभी कि रहो गल्म कि रहु है, अल्ला करें, फोन पर बात करा एकाट, फोन टाट, अल्ला करें बयान, बढ़ कर तेरा बयान, अल्ला करें, भद कर तेरा इस्पीच, मेरे मेरे लख्जों को सुन, मेरे नाम को सुन, दिल से सुन, तबच्च्चू से सुन, तू अजान की लाज रख, मौँट के वक्ष में तेरी लाज है, कौन के रेबा? पने बोलोना कोन के रेबा इस पर दो बातें बता है, याद रखोगे इंशाल क्योंकि मस्तुराद्वी विचारी आई विए उनको भी बता रहे हैं जुबाय था कौन जुबाय था हारुन रशीद की बीवी जुबाय था इन्होंने बहुत बड़ा काम किया किनाल जिसे कहते हैं तो इसके लिए बहुत हसान है तुम्हाज नदी का इस्तिक्माल करते हैं माश्याला तुम्हें कौन पानी देखने नहीं देखने दुगदार वाले पहले देखते हैं कट्पानी आया क्यों आया जाज ने पनात वाले को वालु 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 कोछी वालु गों तजर्वा एक पानी देख रहे हैं और सब्च मु फखरा खासकर बोकाग भूल वह अंगा हमारे वगाली परिभय परेखे में परिश्टी हमें नहीं आदेब को अल्ला ने सब को लाट चोपट करया अल्ला बोले तुम्हें बहुतर बद्गुमानी में रोणों को अच्छे अच्छा को पानी में डुबाई हुए हमने आपाणी क्या नहीं करता अलाह दो देटें। शवाली पहता नियृता किसके खुदरत है ये दो बाते बाता है जुबैदा का नाम हनुर रशिद की बीवी का नाम जुबैदा हुरते बैठी में सुन रहे हैं इसलिए बता रहा हुआ को किसे ने पूछा जुबैदा तीरी मख्फिरत कैसे बहुत प्यारी बात है सुना मिरी माई ए जुबैदा तीरी मख्फिरत कैसे भी तुने बहुत सारे खैल के काम किये तीरी मख्फिरत कैसे भी अला ने कहा जुबैदा तूने जो नहर बनाई है तूने जो नहर बनाई है उसक तो हम क्यामत में लेंगे तेरी अदा हमें बहुत पसंद आई का वो क्या का तो एक बर आंगन में बैठी वीती तेरे सर का दुपटा नीचे उत्रा वा था और मुख्जिन ने कान को हाथ लगाए और उसकी जुबान से निकला अल्लाहो अक्बर अक्बर जैसे ही लफजे अल्लाह की आवास तेरे कान में आई तुने मेरे नाम की लाज रखकर अपने दुपटे को सीधा किया तुने मेरे नाम की लाज रखी जुबादा मैंने तेरी लाज रखी तेरी माफिरत कर दी बहुत बड़ी बात है का तूने मेरे नाम की क्या रखी लाज रखी मैंने तेरे नाम की लाज रखी मैंने तेरी लाज रखी और तेरी क्या कर दी मखफिरत कर दी किसकी बरकत से बोलो लगा किसकी बरकत से हसारी की बरकत से एक वाकिया और सुना ना चाहता है अपने देखा होगा बहुत सारे जो है वो कुमार होते हैं आग से वो बड़े बड़े उनके पास वो बड़ा बंबू होता है उससे वो हाथ को जो है उपर नीचे करते हैं और करके जो है आग से लोहा वगेरा तैयार करते हैं बहुत स्यादा जो है लोहा तैयार करते हैं वो बड़ी सी बड़ी चन्नत में खुम रहा है वह अल्लावाले ने कहा तू देके तो लोहार तू देके तो चुबीस गंटे आग में काम करने वाला तुझी यह बड़ी चन्नत कैसा क्या मेरी क्यों क्या वो कुंसा चौका मार को आया तू तो सुन nä But humidity अला हुआ पर.. वो कोन सर तुने काम किय एतना बड़ा काम तुने कैसे किया तो उसने कहले सुनदा मेरे भाईयों उसने कहा क्या दा का मैं कोई बड़ा काम बड़ा अमन नहीं करता था में एक आमल था जब अजान होती थी अजान शुरू होती ही वो वजंदार लकड़ा मेरे कंदे पर होता जुम्ले को सुना कंदे पर होता अल्लाव पर जब तक अजान खतम नहीं होती तब तक वो जो लकड़ी का बड़ा होता था वजंदार वो मेरे कंदे पर होता लोग कहते नीचे उतादे कहा जान जा सकती है अजान पुरी होने तक वो लकड़ी का खंबा नीचे निकस लेता कहा मैंने अजान की लाज लखी अल्लाँ ने मुझे लोहार की लाज लखी और अल्लाँ ने कहा तुने मेरे नाम को समाला आज जन्नत में मैं तुझे समालता हूँ करेंगे अजान के तरह में इशार बहुत जरूरत है बहुत जरूरी है और दूसरी बात ये तो अजान के बारे में बता है दूसरी बात वैसा बयाना में चिप्ट्याम होता है मैं मजबून भूला नहीं हूँ मेरा मजबून पुरा मेरे जहन में है आप फिकर ना करें, जब तक मजमा आने के इंतिजार में था, खाना तुम्हारा थंडा नहीं हो रहा, आपके खाने की आपकी हिफाज़त अल्ला के तसम फरिष्टे कर रहे हैं, कुछ बाते और बतानी हैं, क्या बात खतम कर दू, अरे बोलो भाई, खतम कर दू बात, हाथ न आजान के वक्त क्या करना, बोलो भाई, आजान के वक्त क्या करना, आजान को अदब से सुना, सुनोगे इंशादा, कम से कम, या तो जवाब दो, या तो अदब के साथ सुनो, अल्मा ने लिखा है, जुम्ले को सुनो, अल्मा ने लिखा है, जो आजान का एहतराम करता है, म तो आपने बयान नहीं समझा, सच्छी बताओ, अगर आज आपने ये जुम्ला नहीं समझा, तो आपने कुछ नहीं समझा, सीधी बात बताओ, कड़ भी लगे को माफ कर देना दे, अल्ला कह रहे, तू मेरी अजान की लाज रख, मौत के वक्त मैं तेरी लाज रखूंगा, अ मौत के फरिष्टे को हुकम करते हैं, जो अजान का सही तोर से जवाब देता है, अजान का इहतराम करता है, मौत का फरिष्टा आने के बाद सबसे पहले सलाम करता है, सलाम के बाद, सलाम के बाद, वो मौत का फरिष्टा पहले कलमा बढ़ाता है, क्या कलमा? ला इलाह इलाला, मुहम्मद रुर्सुल्ला, साथ शल्म, उसके बाद रूह निकालता है, हबिब मुस्तफा, सल्लाला वालियो सल्म, ने फर्माया, जिसकी मौल कल्मे पर हो जाए, उस पर जन्नत वाज़िद है, एक बात तो ये होगी, दूसरी बात, करो किया हमल, इंशा उस रात को सौने से पहले, रात को, बोलो भाई, रात को सौने से पहले, एक बार कल्मा पढ़ एलाला, मुहम्मद रुर्सुल्ला, सबस्वादार, जब आख खुल जाए, जब अला जिन्नदगी दे आख खुल जाए, सुगो के अजनम, जब आख खुले, तो आख खुलते ही अगर आप पाकी के हालत में हैं तो सबसे पहले एक बार समर्प क्या ला दो कामा ला दो सुबो भी हो तो एमान पर रात भी हो एमान पर हञ़रातियो अलमां फरमाते हैं जो रात को कामा पढ़कर सूता है अगर इंतिकाल हो जाए अल्ला जन्मत को उसके उपर माज़िव करार दे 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 अल्ला के लिए मेरी बार को समझे करेंगे इंसालों ये अजान के तालुख से ये अर्शिवादा है अल्ला के तरफ से है ये अल्ला के तरफ से है इसको समझे ये अल्ला हमें हम सब को हमारे नभी के जरी होकम दिया है इसके लिए जो है अल्मान को ताजा करने के लिए आजान की तालिख से बताया अल्ला के रहे मेरे बंदों, मीरी बंदियों मेरे घर को आबाद करो, मैं तुम्हारे घरों को आबाद करूँगा अजान इसलिए बताया आज हम इतने मुबाइल में बगन हो गए कि हमें अल्ला याद नी रहा रसुल ना बाग की आवाज सुना ही देता है वो बेटा कहता है एक ठेरोजी थुड़ा दे रहा है वो घेम समय आएगे रहा तुमारा क्या लगाई बीटी बोले है बेटा बोल र है चला एक वाकिया सुना है याद रखोगे इंसाला बहुत काम की बाग बता रहा है चुकि मस्तुराग बेटी है हजरते फातिमा का निकाह हजरते अली से तैय हो गए हजरते फातिमा का निकाह हजरते अली से तैय हो गए हजरते फातिमा का निकाह हजरते अली से तैय हो बहुत प्यारी बात है सुनना इसको हजरत इफातिमा का निकाँ हजरत इअली से तै हो गया हजरत इस सहाबा है हजरत इस सहाबा इसके पास हुदूर एकरम इसाल सल्म के बास आए और कहिंने लिए रस्वाइब आपकी आखरी बेटी है आपके आखों की ठंड़क है आपके दिल का सुकून है आपके जिगर का पहरा है आपकी बच्ची का निकाह होने वाला है आपकी बच्ची का निकाह होने वाला है क्या गिफ्ट करें क्या गिफ्ट करें पुछते ला बाप अपनी बच्ची से पुछना से पुछता है बेटा तेरा निका इंद्ट बच्चे को बाप पुछता है जिन्नों हमें अपनी बच्चीयों के निकाकी उनको मालूँ है बैटी बता तेरे वस्ते क्या-क्या हो भी बहुत नाज़र रखे से अबुosis कि अबुमेजी के दिल खुश करने के वास्ते अपनी जान को पेच कर अपनी बच्ची का दिल खुश करता है और बेटी और यह कहता है अबाग तुमने मेरे वास्ते किया क्या है तुम्हे हमारे बासते करें अरे वो बाफ तेरे बासते अपनी जान गीन वी रखd lavender ए और अज बेटी पुश्टिये बेटा पुश्था है तुम्हीं मेरे बासते क्या करें अरे बेटे वो बाफ पोटा है मैंने मेरे खून को पशीन तुझे को एक करके तुझे बढ़ा किया, मेरा खूद मसीना तुझे नजर नहीं आया, आज तु जवान तगड़ा हो गया, आज तु चार पैसे कमाने लगा, तु अपनी अवकाद दिखाता है, बेटे, तिरी गंड़गी को खुश्मू समझकर मैं मेरे बदन में लेता था, तुझे कंडों पर उठा उठा कर ले जाता था, लोग कहते थे देखो जी इसका बेटा है, आज तू कहता है तुनि मेरे बदन के क्या किया, क्या माहून हो गया, क्या समाना आ गया, अर गयात की निशानियों में से एक निशानियों सुनना मेरा बाय, मैं अपने तर्फ से अब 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 आपको खुलाम समझेंगे दोस्तों को अहम समझेंगे बाप को खुलाम समझेंगे हुकम करेंगे बात दरेगा बच्चा दराएगा का जिस दिन ऐसा होने लगे तो समझेंगे खयामत की एक निशानी पूरी हो चाहिए आज कितने बाप रोखते में आते हैं का जी दुआ करो मेरे बच्चे से बात करने को दिल घमराता है क्या बताऊं तुमें मैं नहीं जी मैं नहीं बात करता है मेरे बच्चे का दिल मोग में सरकार दुआ करो जी दुआ करो जी बड़ी में फिल में आखों से बिचारी के आसो आते मेरे बेटे को मैंने बहुत नाजो लगरे से बढ़ाया है मैं अन्परगवार जी मेरे बच्चे को मैं इंजिनियर बनाया जी डॉक्तर बनाया जी लेकिन मेरा बेटा मजे अबे तुबों से बुलाते जी लेकिन सुनो अपने बाप का दिल दुखा दिया अपनी माँ का दिल दुखा दिया ये भाईो सुनो अपने बाप जन्नत का दर्वाजा है माँ के कदमों तले जन्नत है जिससे माँ बाप राजी उससे अल्ला राजी जिस overlap माराज उससे ALLAH नाराज और एक बात याद रखो पूरे नोज़वानों से कह रहा हूं पूरे नोज़वानों से कह रहा हूं और अदब के साथ के मुझरगों से और उनमाओं से कह रहा हूं खुस्यों में आकर अपने बच्चों को बद्दुआ न दिया करो यह जो चुम्ना बोलते हैं न तू क्या धर्ण में होता तू क्या आगे ले जाता तू में सुधरता मैं हाट चुम्ना हूँ अपने बच्चों को घुस्ते में बद्दुआ मत दो अल्ला रसुल का वास्ता देता बद्दुआ मत दो माबाप माबाप की दुआ लिया करो देखो दुनिया के सारे अव्लिया इधर देखो दुनिया के सारे अव्लिया दुनिया के सारे खुत्व, दुनिया के सारे अल्लावाले एक परफ, एक बुरी मा की दुआ एक तरफ, एक बुरी मा की दुआ, अजरते मुसा अले से बात करने के बाश्ते जाते थे, एक पहाड़ है, उस पहाड़ का नाम है कोहेतूर, क्या नाम है उसका बहुत पैरी बात है कोहेतूर पहाड पर बात करने के वस्ते जाए अब बहुत देर तक अन्ला से बात का लिए बहुत देर तक अन्ला से बात का लिए तो एक मर्दबा चलकर आने लगे तो ठोकर लगे पहाड पर चले तो ठोकर लगे आवाज है आई मुसा समल कर आए आए मुसा समल कर आए फखलाणा अलीक इनका बिल्वादिल मुकद्दसित हुआ मुस्से बात करने के वास्ते आ रहा है समल कर आए तो हदरत मुसा अलीक समल ने कहा अल्ला इतनी बार आया आपने कुछ नहीं कहा आज आप मुस्से कह रहे हैं समल कर आओ वज़ा समझ में नहीं आई सुनो मेरे भाईयों अल्ला हमें अपने माबाप की दुआ लेनी की तुफिग अदा फर्माए दुआ लेना सीखो जिसके सर पर मा की दुआ का साया होता है उसका कोई क्या भी लाञ समसा है सुनो अल्ला ने कहा आय मुसा जब तू घर से निकलता था पोहेतूर के वास्ते अल्ला के रहे, जब तू मुझसे बात करने के वास्ते निकलता था, तू घर से निकलता था, मेरे पास आता था, बात करता था, वापस चला जाता था, लेकिन तेरी माँ हाथ उठाती, तेरी माँ हाथ उठाती और यू कहती आई मुसा तेरे दर्वार में आ रहा है उससे बात करने आ रहा है हम करानी करने आ रहा है तेरे दर्वार के अदम का उसे पता नहीं है मेरे बच्चे से कुछ लगजिश हो जाए تو माफ कर देना एए मुसा आज तक तुझे नहीं दोका, तुझे नहीं रोका, इसका कारण ये है, के तेरे सर पर मा की दूआ का साया था, अल्ला हो बर, अब तीरी मा का इंतिकाल हो चुका है, तेरे सर पर तीरी मा की दूआ का साया नही है, अल्ला हो बर, तीरी मा की दूआ का साया नही है, हर बात में समल समल कर क्दम रखना पड़ेगा अब बताओ एक नभी को अल्ला ये कह रहे तो मुझे और आपको कितने सहारी की जरूरत खेर आगे बाद कंटीनियू करता हूँ हजरते फातिमा रजी आल्ला अल्हाद हुजूर अकरम समलाग वालियू सल्म के लखते जिगर नूर नजर का निगा हजरते अल्ही के साथ ते हो गया और अल्ते रूट झनाष खानी भी ते हो गई हजराते सहाबा हुजूर सहालं। आपके बेटी के निगा ते हो चुका है और बात यहाँ किं किं चीज़ों की जरूरत है मैं आपको शुला कर दूँ तो अल्ण के रभी साय सिल् projects ने फरुमाया मेरी बच्ची पे वासथे द्वा का तभफा दे दो क्या कहाँ मेरी बच्ची के वासथे द्वा का तभफा दे दो उसके बाद अल्लह के रभी साथलम हजरत फातिमा के पास आए बहुत तो प्यारी बात है वुज़ों को सुनना हजरत फातिमा के पास आए और कहने लगे मेरी बेटी फातिमा कल तेरा अली के साथ दिका है और मैंने हर बच्ची को अपनी ताकत की मताविक कुछ न कुछ दिया है मेरी बेटी आज तक तुने मुझसे कुछ नहीं मांगा मेरी बेटी तुने आज तक मुझसे कुछ नहीं मांगा मेरी बेटी कल तु दुनहल बनने वाली है आज तु बोल तेरे अबा कोशिश करके तेरे वास्ते तेरे लिए जोड़ा लाएं थी बेटी फातिमा बेटी फातिमा थी उनोंने कहा अबाजान आज तक मैं इसलिए नहीं बोली क्योंकि आज तक आपने मुझे बोलने नहीं दिया आपने बोलने से पहले मुझे चीज़े लाकर दी अबाजान जिसमें आप खुश उसमें आपकी बेटी खुश फिर भी कहा अबाजान बेटी बोल तो सही तुझे क्या चाहिए जहेज में गिफ्ट में तुझे कौन सा जोड़ा लाओ गिरीन करण कर लाओ के लाल कर लाओ उजने कर लाओ का अबाजान आपकी जिसमें खुशी उसमें मेरी खुशी लेकिन जो गिफ्ट मैं मांग रही हूँ अगर वो आप देना चाहते हैं तो दे दे मेरी माई मेरी बहने और छोड़ी छोड़ी बच्चियां मेरे नौजवानों मेरे बुश्रों मेरे दोस्तों सुनो हजर्थ फातिमा ने क्या गिफ्ट मांगा किस से हजर्रत मुहम्मड और रसुलिण से प्या आधा हाई हाई दिल पर लोट कर लो ये बात को माज सब से कह रहा हूं दिल पर लोट कर लो जो ये जुम्ले को जो हजरत-इस फातिमा ने खुजु स्वासलम से मागा हजरत-इस रसूल एकरम स्वासलम ने फर्माया मेरी बेटी फातिमा कौन सा गिफ्ट है बता तो सही अबाने कहा बेटी थी, अबाने कहा बेटी दुनिया की जिस कोने में भी होगा वो गिफ्ट मैं मगाओ तु बोल जो सही का दुनिया की नहीं आखिरत का गिफ्ट है आखिरत का गिफ्ट है दुनिया की जरूरत नहीं है दुनिया ता ऐसे वैसे में गुजर जाए और आपके होते हों मुझे चिंटा करने की जरूरत है जिस लग ने आपको खुश रखा वो आपका रख मुझे भे खुश रखता है अब आप मेरे दुनिया की चिंटा ना करे लेकिन एक चिंटा है एक चाहिए बो दिलाते हो अब इटी बोल क्या चैगी तुझी क्या चैएई बोल तो हज़रत फातिमा ने का अब़ाचान मैने सुनाया आपसे कियामत में लाके अरश के बाद आपके लिए एक तखत लाया जाएगा जो लाके अरश के बाद सबसे खुश सुरत होगा असकलाम मक्मूद होगा Allah अखब वसकलाम क्या होगा मकाम, समल मकाम महमूद, अजाम परदेना ल्लाहुमराब हादी थदाबत ताम वसलाती पाइमा आ प महंम्मद निल बसीलत वाल तादीलत वाद्थ मकाम महमूद अल्दी वादत इनका ला तुख्लिफुल्मियाद अल्ला के अर्श के लाद सबसे कीमती तख़त सबसे कीमती कुर्सी जिसका नाम होगा मकामे महभूद वो लाँ जागा ऐ अपाचान मैंने आप से सुनाएं वो सत्तर हजार फरिष्टे उसे पकड़ कर लाएंगे अल्ला-ुप्र्ण। जोर से मुला अल्ला-ुप्ष्ण। कितने हजार फरिष्टे सतर हजार फरिष्टे अल्ला कहेंगे मेरे पेज़ंबर इतनी खुंसूर्द कुर्सी मैंने किसी के बास्ते नहीं बनाई और उस तख़त का आलम यो होगा सतर हजार नूर के परदिज इस पर डाने चाहिए वक्त नहीं है नौ बजने वाले देखिए वक्त कैसे पास होगा टिपू सिल्टान सरकल वालो वक्त पास होगा नौ बजने अल्ला की तसन कयामत की सुमों तक हुजूर की सीरत बयान करे नहीं खतम हो सकते मैं नहीं मेरे जैसे हजार करोड़ों इससाने हुजूर की सीरत तो सारी जिन्दगी बयान करे नहीं कर सकते सुनने वाले ठाक जाएंगे बोलने वाले ठाक जाएंगे हुजूर की सीरत खतम नहीं हो सकती सीरत के कुछ गतरे आपके सामने रख़रा ये सीरत ही तो बता रहा है आपको हुजूर्ट के आखों के ठंड़क फातिमा कह रही है क्या कह रही है देखिए क्या कह रही है अल्ला हुपर 70,000 मूर के परदे हुगे उस तख़त पर अल्ला कहेंगे मेरे पैगंबर आए, मेरे पैगंबर आजाओ, आपकी कुर्सी पर बैट जाओ, तख्त पर सवार हो जाओ, हमारे नभी क्या कहेंगे, हमारे नभी क्या कहेंगे अल्ला तेरा हुकम दोड़ नहीं सकता मेरी उम्मत को छोड़ नहीं सकता नहीं सरीज़ आप ये मेरा जोड़ा अल्ला क्या करे तेरा हुकम दोड़ नहीं सकता मेरी उम्मत को छोड़ नहीं सकता अल्ला अगर तख़त पर बैठ गया मुझे दर है कि ये तख़त मुझे जन्नत में ले जाएगा और मैं वादा करके आया हूँ कि मैं अपनी उम्मत को साथ में जन्नत में लेकर जाओगा एक काम करूँ तख़त भी दे, उम्मत भी दे तख़त भी दे, उम्मत भी दे तखत भी ले जाना हो जन्नत भी ले जाना अल्ला कहा ये अभी हिसाद किताब बाकि है थोड़ी देर ठैर जा ये सजाया तेरे वास्ते है एक देकोरेशन तेरे वास्ते है एए मेरे पेगंबर ये सजावर तेरे वास्ते है आपके वास्ते है थोड़ी दे रोख जाओ तो अल्ला के रभी शासन क्या फर्माइए या अल्ला तेरा हुकम नहीं तोड़ सकता इसलिए तख़त पर बैठो माने तख़त पर सिर्फ हाथ रख़़गा ऐसे हाँ क्या मुहब्बत होगी हुजूर को हमसे क्या मुहब्बत होगी हुजूर को हमसे अल्ला करे उसका करो वह हिस्सा ल्ला मुझे और आपको भी नशीफ परबाए अब जो बताना चाहता हूँ यह हजरते फातिमा ने का अब बाजान वो मकाम महमूद आपको लाया जाएगा आप अल्ला से यह दर्खास करे उस मकाम महमूद के पीछे एक चोटा सा रूम बनाया जाए मैं वहाँ बैट कर आप अपनी उम्मत के लिए दुआ करेंगे मैं आपकी उम्मत की दुआ पर आमीन कहती रहूंगी आप दुआ करते रहेंगे अपनी उम्मत की उम्मत की उम्मत की उम्मत की दुआ होगी आप दुआ करते जाएंगे मैं आमीन कहती जाओंगी यह गिफ्ट है अगर मन्सूर है तो यह दिला दो मैं तो मुझे कुछ नहीं चाहिए अल्ला के रभी साह सलम ने फर्माया फातिमा यह मेरा काम नहीं है अगर दुनिया की कोई चीज मोंती तो जटसे ला देता तुने अर्शी चीज मंगी है यह मैं नहीं नहीं दे सकता अबबा बेटी की बात चल रही है क्या फातिमा होगी एक बात और सुना दो अल्लाव अपर मेरी बच्ची हो अपनी नजरों की हिफाज़त कर लो अपने घरों को सैथ बना लो अपने घर पापना घर बना लो बाहर के हवा से अपने आप को बचा लो बाहर के हवा से अपने आप को बचा लो इमान के डाकू बाजारों में घूम रहे हैं इमान के खरीदार बाजार घूम रहे हैं इमान के डाकू घूम रहे हैं इमान को सलब करना चाहते हैं बहुत मुश्किल घरी चल रही है ईद का मौका था साल में दो मरतबा इद आते हैं आप सब को मालू है एक बकरेई दाती एक रमजान है तो ईद का मौका था और ईद का चांद देखना सुन NET ईद का चांद देखना वो बीमारी की मज़े इद चांद देखना भी बिसृरल होगा शमझने वाले के लिए इशारा काफी नहीं जी चांद को नहीं देखना काथ करोना आता है अल्लाज रहम करना क्या क्या करोना क्या क्या करको गया अल्लाज बचा रहा है खेर उस पर बहुत देर बात हो जाएगी बस थोड़ी देर में बात खतम कर रहा हूँ जो अहम बात मुझे आपको बताना है अल्लाव अप्पाम इत का चान था और चान बहुत बारिक होता है अल्ला के लभी साल सलम ने चान को देखा चान की दुआ पड़ी घर में आया अपनी बेटी से का फातिमा तुने इत का चान नहीं देखा अम्ला होगा 16 साल उमर 15-16 साल उमर किसकी हदुरत थे फातिमा की का बेटी फातिमा तुने इत का चान नहीं देखा का बाजान आप इत के चान की बात करते है अब बाजान जब से पैदा व्यों उस वक्त से अगर अब तक मैंने ना आस्मान देखा है ना चान देखा सुनो ध्यान से हसन हुसें के शेजाईयों हसन हुसें से महब्बत करने वालों बहुत बड़ा पैगाम मेसेज दे रहा हो अबाजान आप एद के चांद की बात करते हैं पंदरा साल की हो गई ना आसमान को देखा ना चांद को देखा का बिठी आज तक तुने चांद को नहीं देखा का नहीं अबाजान नहीं देखा का बेटी क्यों नहीं देखा अबाजान गयामत में अल्ला पूछेंगे तू मोहमद की बेटी फातिमा थी तेरी नजर غیर मर्दों की नजरों के साथ तक राइए थी ये सोचकर अबाजान पंदरा साल हो गए आज तक मैंने चांद को नहीं देखा कि क्यामत में अल्ला पूछेंगे ऐ फातिमा तू नभी की मीटी होकर तेरी नजर गयर वर्दों की तरफ चांद पर पड़ी थी का इस डर से आज तक मैंने चांद को नहीं देखा समझने वालों के लिए बहुत बड़ा मियासज है ये सोना साल में एक मरतबा भी का नहीं देखा अरे बोलो तो का नहीं देखा आस्मान को नहीं देखा चांद को नहीं देखा सिर्फ इस वज़े से के हजारों गयर मर्दों की नजर कहां पड़ती है बहुत चांद को आ अल्लों करएं अल्ला ने कहा मेरी पातिमा एै मेरे नभी की लखते जिगर नौरे नजर सुन को नहीं देखा मैं वादा करता है पल्सेराद पर भी तुझे कोई देखेगा बहुत गहरा जुम्ला है यह इस में बहुत सारी वादे है बहुत सारी इशारे है बहुत सारे इशारे हैं अल्ला किने संचो पुर्ज दिना जहन्ड़ों पर पिछा हुआ एक पिर्ज है उस पर से हर नभी गुज़रेगा हर मर्द बज़ने का हर अवर्द बज़ने की सब को बज़ना है ये बयान करने वाले को ये बयान सुनने वालों को सुनने वालियों को अल्ला की तसम बज़ना है और पंद्रा सौ साल का रास्ता है वाक्त नहीं अब तफसिर से बताने का सुनो नबी गुज़ेंगे सहाबा गुज़ेंगे सहाबिया गुज़ेंगे नमबर हज़रत फातिमा का आएगा किसका आएगा हज़रत फातिमा का आएगा आवाज लगेगी क्या आवाज लगेगी ऐ फरिश्टो ऐ इंसानो आवाज आईगी आई नबीयो आई मलीयो नजरे जुकालो फातिमा बिंते मुहम्मद का गुजर होने वाला है आई जहन्नम के फरिष्टो आई इंसानो नजरे नीची जुकालो फातिमा बिंते मुहम्मद का गुजर होने वाला है आई अबर हजराती और्मा फर्माते जब हजराती फातिमा का नंबर आएगा अल्ला सब को अंधा कर देगा और सीवा पुर सिराफ पर से जन्नक में दाखिन कर देगा का जब फातिमा ने 16 साल अपनी जितगी में कभी चांड को नहीं देखा तो फातिमा को मेरे अलावा अपने नबी के अलावा को नहीं देख सकता जावा लगा जावा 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 अल्ला क्या बात अब वहीं फातिमा अल्ला के नबी से कह रही है कि दुन्या का गिफ्ट नहीं मांगती आखिलत का गिफ्ट मांगती हूँ अबाजान बोल दो अपने आए कि ये तो अरशी है मैं नहीं कर सकता आए जिवराईल धुडा मुंसे और का या रसूल अल्लाव आपको सब्सक्ता कर रहे اللह अ कुछ आपकर ऐ आपको सम्सक्ता कर लिया है अल्लाव पर बनुच्भान लथ जोड़ से लोग सुखानुदा अल्ला ने कबूल कर लिया है फातिमा की बात कबूल हो चुकी है अल्ला वादा कर रहे है कयामत में जब आपके लिए माकाम-मख्मूद लाया जाएगा आपके तख़त के पीछे नूर का एक कमरा बनाया जाएगा है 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 आमीर कहेंगी जितने फातिमा की आमीर होगी आपके उम्मत की इतनी मगफिरत होगी याद रखेंगे वाकिए को इंसाथ कुर कुर याद रखेंगे आज बच्चों को जरूरत है मकतब से जुड़े अल्ला के रिसंज बच्चों को जरूरत है बच्चीयों को जरूरत है मक्तब से जुड़े कुरान से जुड़े हदीश से जुड़े घरों में तालीव को जिन्दा काई अल्ला रसुल का वस्ता जेता हूँ समझो बात को मुर्तद होनी रहे हैं मुर्तद बनाये जा रहे हैं घर के माहौल मुबाइल से बिगर चुके ये सारे तच्चाली फितने हैं अल्ला के लिए समझे दो तीर बाते बतागा इंशाला बात पुरी करता हूँ बता दूं याद रखेंगे इंशाला देखो एक गज्जाल आने वाला है उसकी हुकुमत 40 दिन तक रहने वाले है उसका एक दिन एक साल के बराबर होगा दूसरा दिन एक महने के बराबर होगा तीसरा दिन एक हफ़ते के बराबर होगा वो दच्चाल आएगा हजारों करामतों के साथ आएगा जितने कमजोर इमान वाले होंगे तो उसको खुदा मांग बैठे लिए उस बड़े दज्टाल के आने से पहले बुखारी शरीट की रिवायत है तीस जूटे दज्जाल आएंगे तीस जूटे दज्जाल आएंगे धलातून कदवाबूं दज्जालों रखलातून कदवाबूं ये हदीस के अन्फास है तीस जूटे दर्जाल आएंगे हजराति उन्माद फर्माते इस वक्त दो आचके कहते हैं अरे जोर से बोलो ना दो आचके 28 अभी आना बाकी है दो का ये हाल है तो 28 का क्या हाल है और मैंने शाद शुरू में बताया था अल्ला कहीं तू तेरा इमान सलामत रख जन्नत हम सलामत रखे सीड़ी बार चाहिए माओं से कहे रह wiem बापों से कहे रह sut अपने बच्छों की बच्छों की निगलानी करें आज Issac के डाकू घुम रहे आज इमान के डाकू माजार में घुम रहे कोई किस वक्त बखा देगा मालूम नहीं है आप कोई समाने वाला नहीं है आप कोई टीपो आने वाला नहीं है हमको टीपो बनना परेगा हमको टीपो बनना परेगा हमें अपने इसक की हिफाज़त करनी होगी अल्ला कहरे मेरे नौज़वान बंदे तू तीरी नजर की हिफाज़त कर, मैं तीरी नसलों की नजरों की हिफाज़त करूँगा सच्ची बताओ इमान दर्जित, बात कर भी लगी लिए आपको अल्ला कहें बाजार जा रहा है, नजरों की हिफाज़त कर, नजरों को जुका कर चल और अल्ला बंदी से कह रहे है बिना जरूरत के बंद समर कर बाजार में नचा तेरे इमान को खरीदने वाले डाकू पैदा हो चुकी का याकूब अगर सिद्धी का जमाना नहीं है या उमर का जमाना नहीं है ये जमाना ये जमाना की एमान को खरीदने वालों के जमाना है मेरी बंदी बगैर जरूरत के ना निकला कर नमाजों की पाबंदी कर अपने बच्चों को दूद पिलाते समय वजू के साथ दूद पिला अपने बच्चों को दूग पिलाते हो में तुख पिला प्रаль की ति dopamine के साथ अपने बच्चों को जोर बाप से कहरें उपने बच्चों को गंडी गालिया नदे बच्चे से अदब से बात कर तू बच्चमन में बच्चे की इज़ज़द करेगा बढ़ा होकर तेरा बेटा बड़ों के सामने तीरी इज़त करेगा यह जुम्ले है मेरे बुज़ोंगे आज हालाग बड़े राज़त है इसलिए सबसे पहले एक बात की है एक बात की हुजारिश है अपने घरों में तालीम को जिन्दा करे सच्ची बता अपने घरों में तालीम को जिन्दा करे बड़े पाइच मिन्द की उन्हें सही तालीम को खरे और बड़े बच्चियां है उनको मक्तब से जोड़े बच्चियों को जोड़े बच्चों को जोड़े इस वक्त हमको बचने का एक ही रास्ता है मैं समसे कह रहा हूँ ये पेगाब बहुत दीर बचने वाला है अल्ला के रास्ते समझो इस वक्त अगर इस फितने से बचना है एक ही रास्ता है अल्ला कह रहे मेरे नभी ने तुम्हें दो चीजें दी कितनी चीजे बात खत्म करो, कितनी चीजे जोर से बोलो, जोर से बोलो, दो चीजे दी है, का एक पुरान दिया है, एक नभी का तरीका दिया है, अल्ला करें जब तक इन दोनों को ठामोगे, तुम नहीं भटकोगे, और जिस दिन तुम इन दोनों को छोड़ दोगे, तो तु वो ने रहे हैं, मुर्तब बनाए जा रहे हैं, अपने बच्चियों की खुद निकरानी करें, और यह जो मुबाइल आपने बच्चों के हाथ में बच्चियों के हाथ में दिये हैं, यह इस तरी कम और काम ज्यादा हो रहा है, और सारी जिंदगी रोते हैं, अपने बच्चों सुल्हानी, कुत्ब रब्बानी, शेख अब्दर कादिर जीना दी, इंशालला 10 मिनट का वाकिया मैं बात पूरी करता हूँ, क्यूंकि, हकिदत बताओ, मैं सोच कर आया था कि पीरानी पीर पर अड़ाई घंटे बात करो, उसमें पूरी तफसिल में लाने वाला लेकिन मुझे कहा गया कि काले सब सिरत परमाद करें, इसने जोड़ते जोड़ते ही हां तक आया, बस एक वाकिया मता करें, शालला बात पूरी करता हूँ, वाकिया कोन को नियाद रखें में जरा हाथ उठारी ज़िए, बेजर भी टीशेट रोलो गसीदा हाथ जाओ जाओ, कि कि गदर मैं स्टेज में बैटे उसम दिखता है मझे, कर बाला होगा, है ना, कर बाला होगा, और जितना बुरा करेगा उतरा बुरा बुरा, कौन-कौन अपने बच्चों को बच्चियों को पुरान से जोड़ेंगे जरा हाथ उठाओ, कुशिश करेंगे एक शाओ, ऐसा एक माहून बगाए, अल्ला का वास्ता देए, महबोब सुभाने खुटब रभानी शेख अब्दुकादिल जिलानी, रहमत अल्हाले के वालिस साब का इंतकाल हो रहा था, स्यद अबु सालिय रहमत अल्हाले, वक्त नहीं बस शाओ ने बता रहा हूँ, इंतकाल होने से पहले एक अमान्त, एक अमानत जो है, अपनी एहलिया, अपनी भीवी, उम्मे खेर फातिमा, शेख अब्दुल कादिल जिलानी रहमत अल्हाले की अमी जान का नाम था, उम्मे खेर फातिमा, उनके हाथ में बिया, आर का फातिमा मैं दुनिया से जा रहा हूँ, अब्दुल कादिल को दुनिया का सबसे बड़ा आलिम बनाना, अल्लाव अब्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्र उस वक्त सिस्टेमिटिक नहीं था दरखतों के निचे बदाने कांका पढ़ाते थे काल लागर विठाया और उस्ताज से कहा देखो जी ये बच्चा यतीम है ये बच्चा यतीम है इसके बाप ने कहा है इसके अभा ने कहा है इसे सारे दुनिया का सबसे वो पढ़ने वाले भी कैसे थे वो पढ़ने वाले भी कैसे थे लाखो सलाम हो हमारे मा ने कहा देखो जी जड़ा डाट को अलडा को इसे पढ़ाओ मेरे बच्चे को मदरसी से निकव लगो इसने के मेरा बच्चा यतीम है इसके सरबर हाथ रखने वाला आपी इसके अप्भाँ हैं आपी इसके रहनुमाः हैं आपी इसके करम फरमा है आप निग्रानी कीजी ता तटीक अच्छी बात है अब एक-एक बच्चे आते गए सबक लेते गए अब ओस सारे 3 साल का बच्चा इसका नमबर आया नाम क्या बताया? शेख अब्दुलकादिर जिला ने, क्या नम? शेख अब्दुलकादिर जिला ने, बहुत तमज्जो से सुना, बहुत प्यारी बात है, दिल पर नोट कर लेना इस वाकिए को, का कि जब नंबर आया, तो उस्ताद ने का पड़ो मेटा, आउज बिल्लाई मेन शेताले, उस्ता साथ का बच्चा, अरे जोर से बोलो न, साड़े तीम साथ का बच्चा, क्या बढ़ा है, हजरत है, तुम्हें अलीब बाता मजे भाग में पड़ाओ का ते है, मैं क्या परावू तो ओ, मैं क्या पड़ो, उधरत हूँ मेटे सुना हुना, थीक अच्छी बात है, अब से ला कलकोशन रहमें, गुलो अल्लावाद, अल्लाव समद्रहमें, धाई पारे के मुकमल सुरे बाकरा सुनाती, अच्छा अच्छो का पानी निकल जाता है, सुरे बाकरा पड़ने में, वो उस्ताग हैरं, उनों बने, भाबा, तु जाया है, मैं तुझे नहीं पड़ाता हजरत, क्या मिस्टिक भी हजरत, क्या गलती हो गई, क्या हजरत, क्या हुआ, बाबा, तु यहाशी जा, मैं तुझे नहीं पड़ा सकता, बोले, बाबा, हमारे हमी तुना बोल को गई, मारो तोरो, लेकिन मज़े पड़ाओ कर गो, लेकिन तुभी मज़े घर को कई को भेज बोले मेरा सीना तेरे सीने के काबिल नहीं है पेरे बेटे तेरी माने तो तुझे यहां भेजा है अल्लाह को कसम मैं तुझे नहीं पढ़ा सकता तुझे तेरी अम्मा ही पढ़ा सकती है लेकिन एक काम कर मेरे बक्तब से जाने से पहले तेरी अम्मा को बुला करने कर आ मैं पूछना चाहता हूँ कि तेरी बाने तुझे सुरे मकरा कैसे सिखाई है बेठा रात में घर गया आये आये घर गया घर गया घर पर दर्माज पर दस्तक दी का कौन है का अम्मा तेरा लागला अब्दल कादिर हो का बेठा रात को क्यों आया मैंने तुझे मना किया था क्या उस्ताद का दिल दुखा कर आया है का अम्मा नहीं उस्ताद में आपको बुलाया है का रात हो चुकी है सुबो बे जाएंगे हाई हाई बेठा अपने मक्तब को जा मैं तुझे सारी दीज़ का इमाम मनागा है तुझे सारी दुनिया का आनिंग मनाइश है बाटा जा मक्तब जा मैं स्ब्रो आती हूँ मदत को जा परसे सुड़ो मेरे भुसर को हम आज बड़ी बड़ी बाते हैं लेकिन आज हमारे बच्चे ना दुनिया की दीन को आलिम हासिल कर रहे हैं ना दीन का इल्म ना दुनिया का इल्म हमारे बच्चे मुबाइमा में इतने मगण है ना उनको बाप का खयाल ना मा का खयाल ना भाईों का खयाल ना भाईों का खयाल सारे रिष्टे भूल गए सत्विया नास में अब सुनो काम की माद बता रहा हूँ, वक्त कम पर जाएगा, मैं नाफी चाहता हूँ, जो पेगाम आपने लिख करने जाए कि ये बताओ, वो पेगाम इस वाके से आपको सुनाता हूँ सुनो, उस वक्त की माँ ने अपने बच्चों को कैसा रह्मर और कैसा हीरो मनाया था, आज हम अपने बच्चे को क्या बना रहे हैं, क्या मना रहे हैं, क्यों अपनी सोच नहीं बदलते, क्यों अपनी सोच नहीं बदलते, अपना बिजाज नहीं बदलते, क्या हो गया हमें, ए अपने आपको खुद बदलो, अपने घर का माहूर बदलो, खुद नमाजों की पावंदी करो, बो इंशालला करेंगे, जोर से बो इंशालला करेंगे, इंशालला नमाजों की पावंदी करेंगे, कुरान की तिलावत करेंगे, अपने बच्चों को मकतब से जोड़ेंगे, ब सब्सक्राइब अम्मा बस मैं ये पूछना चाता हूँ तो मता ये तेरे बच्चे को ये तेरे लल्ले को सुरे बकरा कैसे याद हुई मा के आँखों में आशों आ गए का देखो मेरा बच्चा पहले रमजान को पैदा हुआ है कहा दूद पीता बच्चा था सुवो सहिवी के वक्त में दूद पीता था मगरिब की अजान होने तक दूद को हाथ ली लगाता था पैदा होती ही पूरे रमजान के रूजे मेरे बच्चे में रखे और मैंने क्या किया जब भी मैं इसे दूद पिलाती जब भी मैं इसे खाना खिलाती जब भी मैं इसे कपड़े पहनाती उस्ताजी सब लोरिया सुनाते हैं मैं मेरे बच्चे को सुरे बकरा सुनाती मेरे बच्चे ने सारे तीन साल में सुन सुन कर इसको सुरे बखरा याद हुई है यह तो इसने सुरे बखरा सुनाई है मुस्ताज जी इसको तो बहुत सारी सूरते आती है यह सुन कर याद किया है अगर कुरान खोल कर पढ़ाओगी तो इसे नहीं समझ में आएगा अल्लाहु अपर कबीरा सारे तीन साल का बच्चा कहते हैं सारे तीन साल का बच्चा का ये तो टाइटल है और भी बहुत सारी सूर्थे है मैंने मेरे अब्दु कादिर को पुरान का विबास पिनाया है ये पुरान जानता है मुझे भी कम जानता है अब आगी की बास सुनो उस्ताद ने का माई माफी चाहता हूँ भै आप ठक तो नहीं कहना अरे आप पिषार तो नहीं हो रहे ना बोलो ना बात पूरी करो ना नहीं करना बस करना ये करते क्या समन में आना है यह करते बस कर करते क्या मैं बस कर जो ऐसा बोलो तो पिच्चे जी यह करने लगे समन में नहीं आता बात कंटीनू करो ना अब ये पांच में रिजाज़त है अल्ला तुमना जजाए करें कि तो तभी सुना एकला भोग जोर शी बोले आप अच्छा है जी शी बोले आप कि तो टीबू सुल्टान सरकल दुगदार में आए से कि तो मजे भी वापस गोका कुछ जाने का है कर दो खाए उस्ताद मारी जान मैं आपके बच्चे को नहीं पड़ा सकता अपने इस सब्सक्राइब मानने का चल बेटा हाथ बग़ना घर पर लाई छे महने के बार यठी अब्दülकादिरजिलादी रहमतुल्लाई के उमर चार साल छे महने में पच्चा मुकम्नऽ हाफिज कौरान था कत्य महने में जोर जोर सरिफ छे महने में कत्य साल की उमर में अरे जो मा जो बाप अपने बच्चे को गोद में बेठा कर मुबाइल में कार्टून दिखलाए वो बच्चा कल्मा कैसे ही आप आशा सही किराओ घराओ मेरी बात को घराओ मैं तुम्हें अल्ला रसूल का रास्ता देता हूँ अज अपने बच्चों को बेजार दे के लिए कि केछता ने रहाए इसे क्या करते है अब जायर इससे बात है हमने बच्चे को मुबाइल के हवाले किया तो वो भी हमें मुबाइल के हवाले करें अच्छा अब हज़राद शेख अब दिल कादिल जिलाई की उमर साथ साल आखरी बादा शाल किते साल साथ साल हज़र शेख अबदल कादिल जिलाई फरमाते हैं मेरी अमी ने मुझे से कहा था बेटा अगर रात को खाना है तो सुबों से लेकर शाम तक मुकमल पुरान सुनाना है तो शाम का खाना मिलेगा अम्बाहुत परकदिरा पोड़ा पुरान मुझे सुनाएगा तो राग को खाना मिलेगा साथ साल उमर हो गई बेटे ने कहा अमी जान मैं पुरान पढ़ना जानता हूँ समझना नहीं जानता अल्लाह अपर का मैं पढ़ना जानता हूँ समझना नहीं पढ़ने का मतलब अल्हंदुल्ल्लाही रबिलालमी इसको कहते हैं पढ़ना समझना अल्हंदुल्ल्लाही रबिलालमीन में क्या माना है उसका तर्जमा क्या है इसमें अल्ला ने क्या क्या कहा है इसको कहते हैं इसकी हिस्टरी इसकी डिक्षिनरी इसका मफोन इसका तर्जमा इसकी तर्जमा इसकी तर्जमा सरी बाते आ रहे का कि अमा जान कुरान पढ़ना तो जानता हो समझना नहीं जानता अमा जान मुझे इजाज़त दो मैं सफर करना चाहता हूँ इल्म हसिर करने के वास्ते मा ने अपने बच्चे को सीने से लगाया और का मेरे लखते जिगर मेरे नूरे नज़र दुनिया में तेरे सिवा मेरा कोई नहीं है तेरे अपा थे तु छोटा दूद पिता बच्चा था तुझे छोड़ कर चले गए तु ही मेरी जिंदगी तु ही मेरी आखिरत है तुझे ही तो देख कर जीती हूँ तु ही मेरी आखों की ठंड़क है तु ही मेरी आखों का सुकूल है तु आजा मुझे छोड़कर चला गया तो बेटे मैं किसके सहारे पर रहूँगी का अमा जान मैं दुन्या घूमने नहीं जा रहा मैं अल्ला का इल्म हसिद करना चाहता हूँ मैं पुरान को समझना चाहता हूँ मुझे वाबा की बात याद है मेरे बच्चे को सारी दुन्या का इमाम वराना है अमा जान आपको जब तक छोड़ू गानी दुन्या का इमाम कैसे बन सकता हूँ समझना मेरे भाईयों जब तक मैं आपको नहीं छोड़ सकता तब तक मैं दुन्या का इमाम कैसे बन सकता हूँ हाए हाए माने का बेटा आज आप सोजा सुबो देखते हैं क्या मा होगी वो क्या बेटा होगा क्या चर्चे होंगे वो हाए हाए फ़रिष्टे ने वगर करते होंगे बाब उस्रुगों अब सुनना मा सुई हजरत इशेक अब्दु कादिर जिलानी फर्माते हैं मा का हुकम तोड नहीं सकता था बने का अल्ला तेरे पुरान को समझना चाहता हो तेरे नभी की बातों को हासिर करना चाहता हो मेरे अब्बा का वादा पुरा करना चाहता हो कोई रास्ता निकाल दे नन्ना मन्ना हो छोड़ा सा हो कोई सहारा नहीं है मेरे अम्मा को छोड़ रही सकता तेरे इल्म को हासिल करना चाहता हो कोई रास्ता निकाल दे अल्लाह अबर है है शेख अब्दुलकादिर जीलानी को आवाज आई अब्दुलकादिर तेरी तमन्ना जरूर पूरी की जाएगी तेरी तमन्ना जरूर पूरी की जाएगी हिम्मत नहार अल्ला का रिजाम मेरी माए मैं तुम्हें हजारों बार सलाम पेश करता हूँ बड़े-बड़े आउलिया बड़े-बड़े कुत्ब बड़े-बड़े अल्ला हो जो बने है वो मा की तर्वियत की वज़े से बने है सची बता रहा हूँ मा की तर्वियत के वज़े से वरे है सुनो मा सुई मा सुई खाब में इमाम अन्बिया जनाद मुहम्मद रसुल्लाह सल्ल्लाह अलियु अलियु तश्रीफ लाए देखो मेरा बयान खत्म हो रहा है लेकिन मेरे बयान के चुम्रों पर हो करो मैं क्या कह रहा हूँ क्या पेखाब के कर तुम्हें जा रहा हूँ अपने बच्चों को अपने बच्चियों को इतिनाल से बचाना चाहते है कल्बे पर बाकी रखना चाहते है उन माओं ने क्या महनत की है उस महनत के अलावा कोई रास्ता नहीं है अपने बच्चों के अल्ला के वास्ते निगरानी करो मैं कितना ओलू बोलकर मेरा गला बैट जाएगा आपके कार ठाट जाएंगे बयान खतम नहीं होता लेकिन जिस मकसद के अले आपने भुलाया है उस मकसद को समझो इमाम अंबिया तश्रीफ लाए सलाम किया सलाम करते ही का बेटी फातिमा तेरा नाम भी फातिमा मेरी बेटी का नाम भी फातिमा का फातिमा मेरी बेटी ने अपने दो बेटों को दीन के लिए कुर्बान कर दिया नहीं समझे चुर्बे को अरे समर में आ चुलना बहुत गहरा है का मेरी बेटी फातिमा ने अपने दोनों बेटों को दीब के लिए क्या कर दिया अरे बुलो ना सही है क्या खलत है अरे जोर से बुलो का फातिमा तु भी अपने बेटे के लिए खुर्बानी दे दे थोड़ी सी खुर्बानी दे दे पुरी उम्मत का इमाम अल्ला बना देंगे कहा इसकी रह्मरी मैं करूँगा बास अब सुबो हुई अमा ने का बेटा चल प्याद ले तैयार हो जा चलो चलो तैयार हो जाओ का अमा का इल्ब के सफर के लिए कल तो रो लेते, सीने से लगा लेते रो लेते, तु मेरा चेकला चे ये भोट सारी बाति मुलेते ए वो क्या नहीं तेरे नाना जान आये थे अल्ला अफ़कर तेरे नाना जान आये थे तेरे नाना जान आये थे का तिरी नहीं बहबरी मुहम्मद रुसुल अल्लाह साल सलम करने वाले बेटा हिम्मत ना हारना बहुत रोड़े रुकावटे आएंगी हिम्मत ना मत हारना कदम से कदम बढ़ाता चला जा आगे बढ़ता जा तेरी मदद अल्लाह करेंगे बेटा आगे बढ़ता जा अल्लाह बर माने बच्चे को तैयार किया क्या दुआएं दी होंगी क्या समझाया होगा क्या भुस्राया होगा क्या अल्लाह के सामने मागा होगा अगरी बात मतागर बात पुरी कर रहा हो जब शेख अब्दुलकादिर जीलानी रहमतुल्ला आले साथ साल की उमर में सफर शुरू करे अपने घर से निकले सफर करते इल्म हसल करते करते बागार और पताने कितने जगलार और कहां कहां गए सच्चे बता रहो वक्त नहीं है मेरे पास तफसिल से बताने का कितने मुझा हदे किये कितनी कुर्बानिया दी 18 साल की उमर को पहुँचे कहते साल की 18 साल की उमर को पहुँचे सादे सीधे कपड़े बगदाद के सारे अलमाने कहा इस वक्त सारी दुन्या में इस से बड़ा कुतुब इस से बड़ा आलिव कोई नहीं ये दो खाली एक टिप बोला मैं तुए एक टिप पुरी हिस्टरी नहीं बोला अगर वो साल साल की उमर से लेकर 18 साल की उमर तक के मुजाहदे बताओं न आप रात का खाना ने खाएंगे हम वडियों की करामत को देखकर खुश होते हैं कम सकंव उनकी मुजाहदों को देखो उनकी कुर्बानी को देखो उनकी करामतों को देखकर बहुत चोच में आ जाते हैं अल्ला के मंदों उनकी करामतों को एक टरफ रखो उनके एक-एक मुझा हदे पर उम्मतों के मेखफिरत होती है तो ऐसे हजारोअ अबुलकादिर की उम्मत को जरुरत है के नहीं एमान भरी से बताओ बोलो ना जरुरत है के नहीं है क्या माबाप की जिम्मेदारी नहीं है कि बच्छपन में हम अपने बचचों की जहीं तरियत करें दुसरों को बाना ना दे दुसरों को दोश ना दे अल्ला रसुन का वस्ता देता हु इसनले आगसे मैं भी agसे बना इन्साउला जोरसे बनो हम अपने बच slipping खुद निगरानी करेंगे उनकी नमाजों की भी निगरानी करेंगे। बाप को अपने बेटे को दोस्त मानकर जिंदगी गुजारी चाहिए। अपने घड़ों की माहों को बदलने की कोशिश करो। अब कोई बली खुथ अबदार हमारे घड़ों में आने वाला। अल्ला सब को अमल की तव्फिग अदा फर्माएं अल्ला की घर को आबाद करो अल्ला आपके घर को आबाद करेंगे सारे बच्चों से, सारी बच्चियों से मस्दुरात तो मेरी गुजारिशे आपकी छोटी बच्ची है उसे इसकाप पिना कर मस्दिद को भीचो उसकी निगरानी करो बच्चियों की निगरानी करो और खासकर जब ओग मुबाइल में हो तो उसके मुबाइल की निगरानी करो ये बात याद रखो अगर आज ये बात आपको कड़ी लग रही है तो लगे लेकिन आज अगर आप ये बात नहीं समझे तो हम अपनी बच्चियों को खुद इर्तिदाद में ढखे रुए इसलिए ये कुछ इशारात है जो मैंने आपके सामने किये है अल्ला आज की इस बयान से हमें बहुत सारी बातें सुनने को मिली है अल्ला सबसे पहले मुझे अमल की तोफिक अता फर्माए अल्ला आपको भी अमल की तोफिक अता फर्माए कुल कुल नमाजों की पाबंदी करेंगे अपने घरों में तालिव को जिल्दा करें जिक्र की पाबंदी करें नमाजों की पाबंदी करें अपने अखला को पेश करें, नौजवानों से गुजारिश है, अपनी यूणिट को बनाएं, एक बन कर रहें, अपने आप को नीचा ना दिखाएं, हम से अच्छा दुनिया में न कोई आया है न कोई आये है। बयान करता हमना मालूम लगता, नहीं वक्तालमा बयान कर दो कर रुस्त में बुला गुलाए कि अल्ला तुम्हें जजार खेर देंगे, तो इंशालला कभी अगर तफसील से स्यदना शेख अब्दुलकादिर जिलानी रह्मतुल्ह आले की सीरत अगर आपको सुनी है, उनके अ में क्या होगी, तास्गी होगी, कभी जिन्दगी में मौका मिले, तो बुलानी की कोशिश करें, और इंशालला बुलाए, तो मताद जल्ली बुलाते में दिमिकी में तो बेजारे, इंशालला जब तुने कभी मौका मिले बुला, इंशालला हम आएंगे, और आपको पीरान जितने भी महमान माशाओला सुरु दरास से आये, सन्निन के री से आये, गुकाग से, कनूर से, दुदाल प्राड़ से, जितने भी आये हैं, आप सब को मशुक्रिया अदा करता हूं, आप सब को जज़ा खेर अदा फरमाएं, और माशाओला कुछ दिनों से एक दो महने हुआ एक दो महने हुआ, माशाओला हमारे हाफिज साब, हाफिज वजल साब जो है, उनका ये सर चैनल, यूटूब चैनल है, और बहुत सारे बड़े बड़े ओलमा के बयानात, वो जो होते हैं, वो उम्मत तक पहुंचा के, आज मीडिया एक ऐसा जरीया है, जिससे बात बहुत जल्दी लोग कबूल करते हैं, तो माशाओला हाफिज साब का यूटूब चैनल है, या सर चैनल, याद रखे, उसके जरीये बहुत सारी बाते इंशाला आपको सुनने को मिलेगी, उससे जुड़ने की कुशिश करें, अगर मेरे बयान से किसी का भी दिल दुखाओ, किसी क भी दिल दुखाओ, अल्ला के लिए माफी चाथा हो, स्टेज पर बैठने वालों से, यंग कमेटी से, और सारे मज़ने से, मस्तुरा आप से बिल दुखाओ, अल्ला के लिए माफ करें, आप सबसे बहुत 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 शुक्रिया, अल्ला आप सबको जजाय खेर दे, और आप खाना खाती रहेंगी और नमाज पढूने के बाद खाना मिशालबह आकुला मिशालो अगर आप खिला देते लिए खोशी vibrations सारा मजमर खाने का उंथवर है माशा उन्हालो तेख का उंता उन्ति एंधा में टीबु की महबत में, सिऱ Act relationship मुहबत में टीबू वालों ने आपके ले खाने का इंतिजान किया है, सारे अख़ाब खाना का कर जाएं, धरुशनी पड़ें, शल्ला दुआ हुआ हुआ हुआ। हमने सुना है, तेरे वली की बातों को हमने कहा है, अल्ला तुने बुलवाया है, तुने सुनवाया है, अल्ला अमल भी तुही करवा सकता है, अल्ला एक नए जजबात के साथ इन्होंने बात को सुना है, हमने बातों कही है, अल्ला अमल कराना तेरा काम है, अल्ला हमारे इमान की हिफाज़त फर्मा, हमारे नसलों की इमान की हिफाज़त फर्मा अल्हा नसलों की इमान की हिफाज़त फर्मा, अल्हा सब खत्रे में है, सब मुश्किल हाला में है, हमारा, हमारी जानी भी खत्रे में है, माल भी खत्रे में है, इजब भी खत्रे में अल्ला तेरे से वा हमारा कोई नहीं है अल्ला तेरे से वा हमारा कोई नहीं है अल्ला हिफाज़त कर दे है अल्ला सब के हिफाज़त कर दे है अल्ला सब के हिफाज़त कर दे हिफाज़त कर दे है लगार। अखम आ masa ऐड़ा सेदी मूच कि श्याना मुटन सेधी य 사ल मैंही लारी,ま सेखानी य है, सिबुछाना रभिका रब्रिया जभागा है। स्य को झाल